दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा भारत के राष्ट्रपति के बारे में। दोस्तों भारत के राष्ट्रपति को लेकर एग्जाम्स में बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये राष्ट्रपति का पहला पार्ट है, यानी कि हम लोग ये वीडियोस पार्ट्स में बनाएंगे और बेसिक से लेके एडवांस तक की जानकारी हम हासिल करेंगे जिनसे रिलेटेड प्रश्न एग्जामों में पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहला सवाल ये उठता है कि राष्ट्रपति होता कौन है। देखिए दोस्तों, भारत में सरकार दो लेवल्स पे चुनी जाती है, एक संघ के लेवल पे और एक राज्य के लेवल पे, यानी कि एक सेंटर यानी कि केंद्र और एक राज्य के लेवल पे। और उसमें भी जो काम करती हैं वो हैं कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। तो जो सरकार संघ के लेवल पे बनती है यानी कि केंद्र के लेवल पे बनती है, और उसमें भी जो कार्यपालिका होती है उसका जो हेड होता है उसे हम राष्ट्रपति कहते हैं। तो पहला सवाल तो यही बनता है कि डेफिनेशन क्या है राष्ट्रपति की, तो हम कहेंगे कार्यपालिका के प्रमुख को या हेड को हम राष्ट्रपति कहते हैं। अब इसी के साथ वो कार्यपालिका के प्रमुख हैं तो देश के प्रथम नागरिक का जो पद है वो भी राष्ट्रपति को ही प्राप्त होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि प्रथम नागरिक या फर्स्ट मैन ऑफ इंडिया कौन होता है, तो आप लोग लिखेंगे राष्ट्रपति। तो यहाँ तीन तरीके से सवाल आ सकते हैं। पहला, राष्ट्रपति कौन होता है, डायरेक्ट सवाल है, हमें पता है कार्यपालिका का प्रमुख होता है। दूसरा, कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है, हम लोगों को लिखना है राष्ट्रपति होता है। तीसरा, भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है, राष्ट्रपति होता है। लेकिन हम लोगों को यह भी पता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो शक्तियां हैं वो राष्ट्रपति के पास नहीं होती है, यानी कि राष्ट्रपति उनका इस्तेमाल नहीं करते हैं, इसका इस्तेमाल प्रधानमंत्री करते हैं। तो सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि कार्यपालिका का वास्तविक हेड या वास्तविक प्रमुख कौन होता है, तब वहां पे आपको लिखना है प्रधानमंत्री। वास्तविक प्रमुख से आपको पहचानना है कि यहाँ पे प्रधानमंत्री जी की बात हो रही है, क्योंकि ज्यादातर शक्तियों का इस्तेमाल प्रधानमंत्री जी करते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि हमारे भारतीय संविधान में वो कौन से आर्टिकल्स या अनुच्छेद होते हैं जो राष्ट्रपति के बारे में जानकारी देते हैं। इनमें सबसे पहले आता है अनुच्छेद बावन या आर्टिकल बावन। इसके अंदर बताया है राष्ट्रपति के पद का प्रावधान। अभी मैंने आपको बताया कि जो हमारी कार्यपालिका होती है संघ में, उसका जो हेड होता है, उसका जो प्रमुख होता है वो राष्ट्रपति होता है। तो इस पद का जो प्रावधान है वो आर्टिकल बावन से मिलता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि राष्ट्रपति के पद का प्रावधान कौन से अनुच्छेद में बताया गया है, तो वो है अनुच्छेद बावन। इसके तुरंत बाद जो अनुच्छेद तिरपन है वो बड़ा खास है, क्योंकि उसमें यह बताया गया है कि संघ की कार्यपालिका की जो शक्ति होती है वो राष्ट्रपति के निहित होती है, यानी कि राष्ट्रपति को जो शक्तियां प्राप्त होती हैं वो इस आर्टिकल के द्वारा है कि जितनी भी कार्यपालिका की शक्ति है वो आपके हाथ में है, लेकिन इसका प्रयोग राष्ट्रपति प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की सलाह से करते हैं।
फिर से संघ की जो कार्यपालिका की शक्तियां होती हैं वो राष्ट्रपति के निहित होती हैं, लेकिन उनका प्रयोग प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार किया जाता है। अब राष्ट्रपति की शक्तियां क्या-क्या होती हैं और वो उनका इस्तेमाल कैसे-कैसे करते हैं, इसके ऊपर मैं इसी सीरीज में डिटेल में एक पार्ट बनाऊंगा जो आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा। फिलहाल आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि राष्ट्रपति को जो शक्तियां प्राप्त होती हैं या उनके निहित जो शक्तियां होती है वो कौन से अनुच्छेद के तहत बताई गई हैं, तो आप लिखेंगे अनुच्छेद तिरपन। इसके बाद आता है एक बहुत जरूरी चीज, यानी कि अनुच्छेद चौवन, आर्टिकल 54। इसके अंदर बताया जाता है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है, यानी कि राष्ट्रपति बनते कैसे हैं। अब इसे जरा ध्यान से समझना। देखिए, राष्ट्रपति का जो चुनाव है वो कैसा होता है, वो अप्रत्यक्ष होता है। यानी कि देखिए, दो तरीके के चुनाव होते हैं। पहला ये है कि जनता वोट करे और अपने जनप्रतिनिधि को जिता दे, तो वो जनता ने चुना है तो वो प्रत्यक्ष चुनाव है, प्रत्यक्ष निर्वाचन है। वहीं पे अगर जनता जिन प्रतिनिधियों को चुनती है, यानी कि जिनको उन्होंने जिताया है, वो सभी मिलके वोट करके राष्ट्रपति चुनते हैं, तो राष्ट्रपति का चुनाव कैसा होता है, अप्रत्यक्ष होता है। तो यहां से एक सवाल बनता है कि राष्ट्रपति का चुनाव कैसा होता है, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष? तो आपको पता होना चाहिए कि राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष होता है। अगला सवाल ये पूछा जाएगा कि राष्ट्रपति को कौन से लोग चुनते हैं, तो इसका जवाब है जनप्रतिनिधि। कौन से जनप्रतिनिधि? सांसद और विधायक, मतलब संसद भवन में बैठने वाले सांसद और विधानसभा के विधायक, ये सारे मिलके बनाते हैं निर्वाचक मंडल। अब इस निर्वाचक मंडल में लोकसभा होती है, राज्यसभा होती है, विधानसभा होती है सभी के सभी राज्यों की, और स्पेशली दिल्ली और पुडुचेरी के विधानसभा होती है। मतलब लोकसभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य, सभी राज्यों की विधानसभा के सदस्य और दिल्ली पुडुचेरी के विधानसभा के सदस्य। अब आप सोचेंगे कि ये दिल्ली पुडुचेरी मैंने स्पेशली क्यों लिखा है। देखिए, उन्नीस सौ बानवे के संशोधन के हिसाब से इन दोनों विधानसभाओं के सदस्य भी वोट देते हैं इसके अंदर आके, इसीलिए निर्वाचक मंडल में इनका नाम अलग से लिखना पड़ता है। तो अब यहाँ पे काफी सारे सदस्य हो गए, संसद के सदस्य भी हो गए, विधानसभा के सदस्य भी हो गए। अब इसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल पूछा जाता है कि विधान परिषद का क्या होगा। मतलब ये सारे तो आ गए, विधानसभा ये सारी चीजें तो आ गई, विधान परिषद का क्या होगा? देखिए दोस्तों, आपको पता होगा कि हमारे देश में सात ही ऐसे राज्य हैं जिनके पास विधान परिषद है। अब अगर मान लो कि उन विधान परिषदों को इजाज़त दे दी जाए कि आओ चुन लो, तो बाकी वाले तो अलग रह जाएंगे, सिर्फ सात को ही दर्जा मिल जाएगा स्पेशली। तो वो कोशिश करेंगे कि हम अपनी तरफ से एक राष्ट्रपति बिठाएं, मतलब वो उनका जो वोट पावर है वो बढ़ जाएगा। इसीलिए विधान परिषदों को ये इजाज़त नहीं होती है, क्योंकि सबके पास विधान परिषद नहीं है। तो आपको समझ में आया कि आर्टिकल 54 या अनुच्छेद 54 क्या कह रहा है। वो ये कह रहा है कि निर्वाचन करना है और कौन-कौन निर्वाचन करेगा, निर्वाचक मंडल करेगा, उसमें ये सारे लोग होंगे। अब इसके तुरंत बाद आता है अनुच्छेद 55, जो इस निर्वाचन की रीति या फिर विधि के बारे में बताता है। और ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन की विधि होती क्या है, स्पेशली क्या हो सकती है। तो अब आप कहेंगे कि सीधे-सीधे जाकर के वोट दे देंगे सारे सदस्य, इसमें प्रॉब्लम क्या है?
देखो मेरी बात सुनो, इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि जब आप बात करते हो लोकसभा की और राज्यसभा की, तो दोनों को मिला करके जो मेंबर हैं संसद के वो टोटल सात सौ अट्ठासी हैं। लेकिन जब आप बात करते हो राज्य स्तर पे जितने भी विधायक हैं उनकी संख्या चार हज़ार से भी ज़्यादा है, अराउंड चार हज़ार बीस है, और इसके अंदर थोड़ा बदलाव हो सकता है अगर आप ठीक से गिनेंगे तो, तो चार हज़ार से भी ज़्यादा हो सकती है। तो अगर वोट करने को आएंगे तो ये संघ वाले तो कम पड़ जाएंगे और जो विधायक है वो ज़्यादा हो जाएंगे। तो ऐसे में इन दोनों का वोट पावर बराबर करना पड़ेगा। मतलब ये है कि सबको बराबर बराबर वोट पावर मिलना जरूरी है। भाई इनका वोट पावर कम रह जाएगा संघ वालों का और राज्य वालों का ज़्यादा हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी, इसीलिए इसको बराबर किया जाता है। तो बराबर करने की उस विधि को हम कहते हैं एकल संक्रमणीय मत पद्धति या फिर एकल हस्तांतरणीय मत पद्धति। अब ये विधि होती क्या है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है एकल वर्ड। एकल वर्ड का मतलब है एक जो व्यक्ति है, एक जो विधायक है या सांसद है, वो अपने पूरे इलाके के या जिले के जितने भी लोग हैं, जितने भी, उन सब को रिप्रेजेंट करता है, उन सब की तरफ से ये वोट देता है, इसलिए इसको कहा गया है एकल संक्रमणीय। ठीक है, अब देखो वोट वैल्यू निकालने के लिए जो फॉर्मूला होता है वो विधायक के लिए अलग होता है और सांसद के लिए अलग होता है। विधायक के लिए जो फॉर्मूला होता है, यानी कि एक विधायक का वोट is equals to में, मतलब मान लो कि वो जिस राज्य का विधायक है उसकी टोटल जनसंख्या, मान लो कि वो राजस्थान का है तो राजस्थान की टोटल जनसंख्या अपॉन में राजस्थान की विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्य। तो इसीलिए मैंने लिखा है राज्य की कुल जनसंख्या अपॉन में राज्य के विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्य गुणा में अब एक अपॉन एक हजार। तो इस तरीके से आप एक विधायक का मत मूल्य या फिर वोट वैल्यू निकालते हैं। अब जब आप बात करोगे सांसद की, तो सांसद का फॉर्मूला थोड़ा अलग होता है। वहां पे आप सभी विधायकों का जो मत मूल्य निकलता है उसे लिखते हो, बटे में जो टोटल आपका सांसदों की संख्या होती है, मतलब जितने भी सांसद होते हैं उनकी वैल्यू लिखते हो, और इससे निकल के आती है आपकी एक सांसद की वोट वैल्यू या फिर मत मूल्य। अच्छा, इस विधि से होता क्या है, दोनों का मत मूल्य या फिर वोट वैल्यू बराबर हो जाती है, और इसके बाद जब वो वोट देते हैं तो वहां पे जो जीतता है, मतलब जिसको ज़्यादा वोट मिलते हैं, वो आपका राष्ट्रपति बन जाता है। तो दोस्तों ये थी राष्ट्रपति के चुने जाने की जो विधि थी, जिसको हम कहते हैं एकल संक्रमणीय विधि। तो दोस्तों मैंने आपको कुछ प्रश्न बताए हैं और ये विधि के बारे में बताया है। ये सारी चीज़ें आपको पूछ ली जाती हैं, क्वेश्चन घुमा घुमा के पूछे जाते हैं कि ये विधि कौन से अनुच्छेद के तहत आती है, इस विधि में फॉर्मूलाज क्या होते हैं, मत मूल्य हम कैसे बराबर करते हैं, वगैरह वगैरह। तो आपको इन सभी चीज़ों का ध्यान देना है। तो दोस्तों ये था राष्ट्रपति का प्रथम पाठ, जहां हमने आपको कुछ बेसिक चीज़ें बताई हैं। दोस्तों स्वागत है आपका राष्ट्रपति की सीरीज के भाग दो में। आपको याद होगा कि आखिरी वीडियो में हम लोगों ने कुछ अनुच्छेद पढ़ लिए थे जहां पे राष्ट्रपति के बारे में कुछ जानकारियां दी गई थी। आज मैं आपको कुछ और नए अनुच्छेद या आर्टिकल बताऊंगा हमारे संविधान से, जिसको लेकर एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनते हैं। शुरुआत करते हैं अनुच्छेद छप्पन के साथ। आखिरी वीडियो में हम लोगों ने अनुच्छेद पचपन पढ़ लिया था, जहां पे विधि बताई गई थी कि राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है।
अनुच्छेद छप्पन के दो खंड हैं, जिसमें से पहला खंड यानी कि ए जो है वो हमें बताता है कि राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण की तारीख, यानी कि जिस दिन वो शपथ लेते हैं, शपथ ग्रहण की तारीख से पांच वर्ष की अवधि तक पद धारण करेगा। मतलब यहां पे बताया गया है कि उनकी पदावधि कितनी होगी। यहां से महत्वपूर्ण सवाल बनता है कि राष्ट्रपति की जो पदावधि है वो कितनी होती है और कब से कब तक होती है। देखिए, चुनाव जीतने के तुरंत बाद से नहीं होती है, शपथ ग्रहण के बाद होती है। शपथ ग्रहण वाला जो पॉइंट है आपको याद रखना है कि वहीं से अवधि शुरू होती है। तो ये पहला खंड है। अब इसके भी तीन भाग है, यानी कि एक दो तीन। पहले भाग में यह कहा गया है कि अगर मान लो कि राष्ट्रपति बन जाते हैं, जीत जाते हैं, अगर राष्ट्रपति को अपना पद त्याग करना है तो वो कैसे करेंगे? वो एक लिखित पत्र देंगे। किसको देंगे? उपराष्ट्रपति को देंगे, यानी कि उन्हें अपना लिखित पत्र उपराष्ट्रपति को देना होगा और उसके बाद वह पद त्याग सकते हैं। ये है पहला पार्ट। दूसरे पार्ट में हमें अनुच्छेद इकसठ का वर्णन मिलता है थोड़ा सा। वहां पे यह कहा जाता है कि संविधान का उल्लंघन करने पर राष्ट्रपति को महाभियोग करके हटाया जा सकता है। इसकी एक रीति होती है, एक विधि होती है। अभी जब हम अनुच्छेद इकसठ पढ़ेंगे तब मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि वो क्या होती है। लेकिन दूसरे पार्ट में उन्हें हटाने का मतलब, अगर मान लो संविधान का उल्लंघन कर रहे हैं तो उन्हें हटाया कैसे जाए, अनुच्छेद इकसठ के तहत हटाया जाए। तीसरा पार्ट हमें बताता है कि राष्ट्रपति के पद की अवधि समाप्त हो जाए, यानी कि शपथ ग्रहण समारोह से ठीक पांच साल हो गए, आगे बढ़ गए, उसके बाद भी वो पद धारण कर सकते हैं जब तक उस पे उत्तराधिकारी ना बैठ जाए, यानी कि अगला राष्ट्रपति ना बैठ जाए, तब तक राष्ट्रपति ही उस पद को ग्रहण करके चलेंगे। और इसी अनुच्छेद छप्पन का दूसरा खंड ये कहता है कि जब राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को अपना लिखित पत्र यानी कि त्याग पत्र दे दे तो उपराष्ट्रपति को तुरंत यह सूचना लोकसभा के अध्यक्ष को देनी होती है। ठीक है, मतलब यह सूचना पहले लोकसभा के अध्यक्ष को जाएगी। तो यह होता है अनुच्छेद छप्पन। बात करें अनुच्छेद सत्तावन की तो उसमें यह बताया गया है कि कोई व्यक्ति जो राष्ट्रपति के रूप में पद धारण करता है या कर चुका है, इस संविधान के अन्य उपबंधों के अधीन रहते हुए उस पद के लिए पुनर्निर्वाचन का पात्र होगा। यानी कि आसान शब्दों में एक व्यक्ति जो है वो कई बार राष्ट्रपति बन सकता है। ऐसा नहीं है कि यूएसए या यूके में जहाँ पे दो बार बनता है, जैसे यूएसए में दो बार बनता है राष्ट्रपति अधिकतम, इसके बाद नहीं बन सकता है। लेकिन इंडिया में यानी कि भारत का जो संविधान है वो ये कहता है कि एक व्यक्ति अगर सब कुछ पालन कर रहा है ठीक से तो एक बार नहीं कई बार राष्ट्रपति बन सकता है। हमारे देश में सिर्फ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एकमात्र पहले हमारे राष्ट्रपति थे जो दो बार राष्ट्रपति रह चुके हैं। उनके अलावा अभी तक ये सौभाग्य किसी दूसरे व्यक्ति को प्राप्त नहीं हुआ है। बात करते हैं अनुच्छेद अट्ठावन के बारे में, जो कि राष्ट्रपति को लेके सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण आर्टिकल है या अनुच्छेद है। इसको ध्यान से समझ लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। यह अनुच्छेद बताता है कि राष्ट्रपति के रूप में चुनाव के लिए क्या योग्यता चाहिए, मतलब राष्ट्रपति की क्या योग्यता होनी चाहिए। तो देखिए, इसके अंदर भी खंड है, दो खंड है। पहला खंड क्या कहता है कि कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति के रूप में चुनाव के लिए तभी पात्र होगा जब वह ए यानी कि पहला भारत का नागरिक होगा, दूसरा, उसकी उम्र 35 साल से अधिक होनी चाहिए, यानी कि एक भी दिन कम नहीं चलेगी, 35 साल से ज़्यादा ही होनी चाहिए। और तीसरा कि वो लोकसभा में चुनाव लड़ने के योग्य हो। फिर से समझ लीजिए, भारत का नागरिक होना चाहिए, दूसरा 35 साल से अधिक उम्र होनी चाहिए और तीसरा कि वो लोकसभा से कहीं भी चुनाव लड़ सके। इसमें जो दूसरा खंड है वो ये कहता है कि कोई भी व्यक्ति जो किसी भी लाभ पद पे हो, यानी कि वो जैसे मान लो कि सरकारी नौकरी पे हो, उसको अगर लाभ पद प्राप्त है तो वो राष्ट्रपति का चुनाव नहीं लड़ सकता है। यानी कि वो ऐसा नहीं है कि वो राष्ट्रपति भी है और कहीं सरकारी नौकरी भी उसकी चल रही है, ऐसा नहीं है। एक्चुअली सरकार में जितने भी पद होते हैं वो लाभ पद नहीं होते हैं, इस बात को याद रखिए। मंत्री हो या किसी भी तरीके का कोई भी पद हो, वो लाभ पद नहीं होते हैं, उन्हें कोई भी पद ग्रहण करने की इजाज़त नहीं होती है। अब देखिए, आप ये कह सकते हैं कि ये जो एलिजिबिलिटी है ये तो भारत में कई लोगों के साथ है, जैसे कि भारत के नागरिक बहुत सारे हैं, 35 साल से उम्र ज़्यादा भी है बहुत लोगों की, लोकसभा का सदस्य बन सकते हैं, मतलब वो चुनाव लड़ सकते हैं लोकसभा से, और साथ ही हो सकता है उसके बाद सरकारी नौकरी ना हो, तो क्या वो व्यक्ति राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है? वेल, कायदे से तो लड़ सकता है, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि जो निर्वाचक मंडल होता है, जो राष्ट्रपति को चुनता है, उसमें से 50 ऐसे लोग होने चाहिए जो आपकी का प्रस्ताव रख सके, यानी कि वो प्रस्तावक होने चाहिए 50, और 50 जो हैं वो सपोर्टर होने चाहिए। मतलब कुल मिला के 100 लोगों का सपोर्ट आपके पास होना चाहिए निर्वाचक मंडल से, तब कहीं जाके आप राष्ट्रपति का चुनाव लड़ पाओगे। अब देखिए, एक आम आदमी के पास बाकी सारी एलिजिबिलिटी तो होती है, लेकिन ये नहीं होती है। कोई भी यूँ ही आपको नहीं बना देगा राष्ट्रपति, यानी कि कोई भी यूँ ही आपको सपोर्ट नहीं करेगा निर्वाचक मंडल से, इसीलिए आम आदमी राष्ट्रपति का चुनाव नहीं लड़ पाता है। तो अगर आप राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने की सोच रहे हैं तो प्लीज़ मत जाइएगा। अच्छा, इसी में एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब राष्ट्रपति का चुनाव कोई लड़ने जाता है तो उसको एक ज़मानत राशि देनी होती है जो है पंद्रह हज़ार रुपये। अब ये पंद्रह हज़ार रुपये भारत सरकार के ख़जाने में जमा होता है, ठीक है, ये पंद्रह हज़ार ज़मानत राशि है। अच्छा, अगर वो व्यक्ति चुनाव जीत जाता है तो जीतने पर ये जमानत राशि उसे वापस मिल जाती है, वरना वापस नहीं मिलती है। अच्छा, मान लो हार भी गया तब भी मिलती है, लेकिन कम से कम उसके पास सारे वोट, जितने भी वैध वोट हैं, वैध मत हैं, उनका एक बटा छः पार्ट होना चाहिए। जैसा मान लो कि वोट करने वालों की संख्या यानी कि टोटल वोट 120 है, तो अगर जमानत राशि उसे वापस चाहिए तो कम से कम 20 वोट तो उसे मिलने चाहिए। 20 वोट क्या है, एक बटा छः भाग है, ठीक है। अगर इससे कम वोट मिले हैं तो वो राशि जब्त हो जाएगी। इसके बाद बात करते हैं अनुच्छेद 60 की। देखिए, अनुच्छेद 60 जो है वो भारत के राष्ट्रपति के शपथ के बारे में। देखिए, जब भी कोई राष्ट्रपति बनता है तो वो सीधे कार्यालय में नहीं चला जाता है, राष्ट्रपति का जो कार्यालय होता है उसमें नहीं चला जाता है, उससे पहले उसे शपथ लेनी पड़ती है, सभी मंत्रियों को लेनी पड़ती है। तो राष्ट्रपति को कौन शपथ दिलवाता है?
Well, chief justice of India यानी कि मुख्य न्यायाधीश जो होते हैं वो दिलवाते हैं या उनकी उपस्थिति में ये शपथ होती है। और अगर मान लो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उपस्थित नहीं है तो ऐसी स्थिति में न्यायालय के वरिष्ठतम जो न्यायाधीश होते हैं उनसे ये शपथ दिलवाई जाती है, उनकी उपस्थिति में शपथ होती है। इसके बाद आता है अनुच्छेद इकसठ महाअभियोग या संविधान का उल्लंघन करने पर महाअभियोग। देखिए ये बहुत स्पेशल है, मैंने आपको अनुच्छेद छप्पन में ही बताया था, अभी मैं उसके बारे में बताऊंगा। देखिए होता यह है कि मान लो कि राष्ट्रपति ने संविधान का उल्लंघन किया है तो उसको हटाया कैसे जाए, तो उनके खिलाफ संसद भवन में महाअभियोग बनता है। तो संसद भवन में ये महाअभियोग बनाता कौन है? देखिए संसद में दो सदन होते हैं, एक राज्यसभा एक लोक लोकसभा। कहीं पे भी ये बन सकता है महाअभियोग, यानी कि ये दोनों जगह में से कहीं भी बन सकता है। मान लो कि राज्यसभा में बना है तो महाअभियोग लागू करने से पहले चौदह दिन पहले राष्ट्रपति को एक लिखित में भेजा जाता है कि आपके खिलाफ महाअभियोग लगने वाला है, तो अगर आप चौदह दिन के अंदर अंदर त्याग पत्र दे देते हैं तो महाअभियोग नहीं लगेगा। हालांकि ये सब कुछ राष्ट्रपति पर डिपेंड करता है कि वो त्याग पत्र देंगे कि नहीं देंगे। नहीं देते हैं तो फिर इसमें कार्रवाई होती है और जब महाअभियोग लगना होता है जब सर्वसम्मति से, तब राष्ट्रपति को उनके पद से हटा दिया जाता है। अब राष्ट्रपति के हटने पर उनका जो कार्यभार होता है वो उपराष्ट्रपति संभालता है, लेकिन याद रखिए कि सिर्फ छह महीने के लिए संभालता है, क्योंकि इस बीच उन्हें नए राष्ट्रपति का निर्वाचन करना होता है। इसके अलावा एक आखिरी पॉइंट बनता है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कोई वाद विवाद हो जाए तो उसका जो फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट करता है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में जो भारत के राष्ट्रपति के अधीन होती हैं, निहित होती हैं और राष्ट्रपति उनका इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों आपको याद होगा कि राष्ट्रपति के पिछले दो वीडियोस में मैंने आपको राष्ट्रपति के बारे में सारी मुख्य जानकारियां दे दी थी कि राष्ट्रपति कौन होता है, कैसे चुना जाता है, उसकी योग्यता क्या होती है, शपथ कैसे होती है और उसका महाअभियोग कैसे होता है। इनसे जुड़े हुए कुछ अनुच्छेद भी हम लोगों ने पढ़ लिए थे। आज मैं आपको राष्ट्रपति की वो शक्तियां बताऊंगा जिनसे वो राष्ट्र का कार्यभार उठाता एवं चलाता है। तो आप सभी से मेरी एक विनती है कि आप साथ के साथ नोट्स बनाते हुए चलें, जिससे आपको कंफ्यूजन बिल्कुल ना हो। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि राष्ट्रपति को जो कार्यपालिका की शक्तियां मिली हैं वो संविधान के अनुच्छेद तिरपन के तहत दी गई हैं, जहां ये कहा गया है कि कार्यपालिका की सारी शक्तियां राष्ट्रपति के निहित होती हैं और उनका प्रयोग राष्ट्रपति संविधान के अनुसार एवं अपने अधीनस्थ अधिकारियों की सहायता से करता है। कहने का मतलब यह है कि राष्ट्रपति को जो भी शक्तियां मिली हैं उसे वो संविधान के अनुरूप यूज करता है और साथ ही जो अधीनस्थ अधिकारी होते हैं, जो लोकसभा राज्यसभा में जो मेंबर होते हैं, उनकी सलाह के अनुसार करता है। तो इन शक्तियों में सबसे पहली शक्ति है कार्यकारी शक्ति या फिर कार्यपालिका की शक्ति। इनमें सबसे पहली जो शक्ति मिली हुई है वो है नियुक्ति की शक्ति, यानी कि कार्यकारी शक्तियों में पहली शक्ति है नियुक्ति की शक्ति। राष्ट्रपति कई लोगों की नियुक्ति करता है, जैसे कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति, मंत्री परिषद की नियुक्ति, महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति, महानियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति, मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति। ये सारे वो लोग या फिर वो अधिकारी हैं जिनकी नियुक्ति सिर्फ राष्ट्रपति करते हैं। तो आपको ये सारे पद याद रखने हैं और पहली शक्ति के रूप में नियुक्ति की शक्ति लिखनी है। याद रखिए, पहली शक्ति है कार्यकारी शक्ति और उसमें भी पहली है नियुक्ति की शक्ति। अच्छा, दूसरी शक्ति क्या है? दूसरी यह है कि वित्त आयोग का गठन। आपको पता है कि राज्य और केंद्र के मध्य जो इनकम टैक्स आता है या फिर जो जितना भी टैक्स आता है, जितना भी कर आता है, उन सब का जो बंटवारा करना होता है, उन सब का जो सिस्टम देखना होता है, वो वित्त आयोग देखता है। तो उस वित्त आयोग का गठन भी राष्ट्रपति ही करते हैं। इसके बाद जो अगली शक्ति है वो है अनुसूचित जाति, जनजाति एवं पिछड़े वर्गों के लिए आयोग का गठन। यानी कि ये जितनी भी अनुसूचित जाति, जनजाति या फिर पिछड़े वर्ग होते हैं उनके लिए आयोग बनाने का काम भी राष्ट्रपति करते हैं और कभी-कभी तो उनका प्रशासन भी देखते हैं। इसके अलावा अगली शक्ति में राष्ट्रपति किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकते हैं और उस क्षेत्र का प्रशासन की शक्तियां उन्हें प्राप्त होती है। मतलब उसके प्रशासन को भी देख सकते हैं और देश में किसी भी क्षेत्र को वो अनुसूचित क्षेत्र का दर्जा दे सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा कभी-कभी केंद्र राज्य और राज्य राज्य, मतलब केंद्र और किसी राज्य के बीच में या फिर किसी दूसरे राज्य और तीसरे राज्य के बीच में संयोग के लिए एक अंतरराज्यीय परिषद की नियुक्ति कर सकते हैं। इसको याद रखना, पूछ लिया जाता है अंतरराज्यीय परिषद की नियुक्ति कौन करता है, तो आप कहेंगे राष्ट्रपति करता है। तो ये वो मुख्य पांच शक्तियां हैं जो कार्यकारी शक्ति या फिर कार्यपालिका की शक्ति के निहित आती है। पहली है नियुक्ति, दूसरा वित्त आयोग का गठन, तीसरी अनुसूचित जाति जनजाति के लिए आयोग, चौथी किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र का दर्जा देना और पांचवी अंतर्राज्यीय परिषद की नियुक्ति। ठीक है, इसके बाद दूसरी जो शक्ति आती है वो है विधायी शक्ति। अब इसके भी नाम से पता चल रहा है कि संसद में, चाहे वो राज्यसभा हो या लोकसभा हो, उसमें कोई बिल पेश होना हो, कोई विधेयक पेश होना हो, तो उसके प्रस्तुत होने से पारित होने तक की जो भी शक्तियां होती हैं वो राष्ट्रपति को प्राप्त होती हैं। अब इसमें सबसे पहली शक्ति होती है कि राष्ट्रपति संसद के अभिन्न अंग है। आपको पता है संसद में तीन चीजें होती हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। तो किसी भी बिल के बनने यानी कि विधेयक के बनने के लिए राष्ट्रपति का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसीलिए कहा गया है कि संसद का अभिन्न अंग होता है राष्ट्रपति। दूसरी शक्ति यह है कि संयुक्त अधिवेशन का आह्वान तथा संबोधन कर सकता है राष्ट्रपति। आपको मैंने बताया था कि जब भी लोकसभा और राज्यसभा के बीच में कोई दिक्कत आती है तो इनका साथ में बैठ के एक बैठक होती है जिसको हम कहते हैं संयुक्त अधिवेशन। तो संयुक्त अधिवेशन का संबोधन या आह्वान करने का राइट भी राष्ट्रपति के पास होता है, मतलब वो कभी भी सभाओं को बुला के संयुक्त अधिवेशन करवा सकते हैं। इसके अलावा हर साल ऐसा एक संयुक्त अधिवेशन होता है तो उसका संबोधन भी राष्ट्रपति कर सकते हैं। अगली शक्ति इसी में आती है कि राज्यसभा के लिए 12 सदस्यों का चयन राष्ट्रपति कर सकते हैं।
ये जो सदस्य होंगे बारह सदस्य, ये साहित्य, विज्ञान, कला या फिर समाज सेवा किसी से भी जुड़े हुए हो सकते हैं। तो राज्यसभा में इनको सदस्य बनाने का जो काम है वो राष्ट्रपति करते हैं। इसी में अगली शक्ति है विधेयक पर हस्ताक्षर। आपको पता है कि कोई भी बिल बिना राष्ट्रपति के सिग्नेचर या फिर साइन के पारित नहीं हो सकता। देखिए, कुछ ऐसे बिल होते हैं जो राष्ट्रपति के पास पहले साइन किए जाते हैं, मतलब प्रस्तुत होने से पहले साइन करते हैं राष्ट्रपति। कुछ ऐसे बिल होते हैं जो प्रस्तुत होने के बाद, मतलब जब कुछ हो जाए, वोटिंग वोटिंग हो जाए, उसके बाद जब साइन करने की लास्ट में बारी आती है तब राष्ट्रपति के पास आते हैं। दोनों ही स्थितियों में राष्ट्रपति के सिग्नेचर बहुत ज़रूरी होते हैं। तो ये पावर राष्ट्रपति के पास होती है। इसके अलावा एक और पावर होती है अध्यादेश की। आपको पता है अनुच्छेद 123 में बताया गया है कि राष्ट्रपति बिना राज्यसभा और बिना लोकसभा के भी बिल पारित कर सकता है। आपको पता है कोई बिल पारित होता है तो उसके अंदर वोटिंग होती है, बहुमत लिया जाता है, लेकिन राष्ट्रपति के पास एक स्पेशल ताकत है अध्यादेश की, जहां पे वो अनुच्छेद 123 के तहत कोई भी बिल खुद से पारित कर सकता है। और इसके अलावा एक शक्ति और होती है विधायी शक्तियों में कि लोकसभा को भंग करने का कार्य भी राष्ट्रपति कर सकता है, यानी कि लोकसभा को वो कभी भी भंग कर सकता है। तो ये सारी शक्तियां विधायी शक्तियों के अंतर्गत आती हैं। तो हमने दो शक्तियां देखी, पहली कार्यकारी शक्ति, दूसरी विधायी शक्ति। इनको याद करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इस विधायी शक्ति में आपको दिख रहा है कि सारी चीज़ें विधेयक से रिलेटेड है, सभाओं से रिलेटेड है। और जो पहले जो कार्यकारी शक्ति थी उसके अंदर अनुसूचित जाति एवं जनजाति थी, तो उसको देखना था। इसके अलावा वित्त आयोग था। तो आप इन्हें पॉइंट टू पॉइंट आराम से याद कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आती है तीसरी शक्ति जो राष्ट्रपति को मिली हुई है, वो है वित्तीय शक्तियां। अब इसके भी नाम से पता चल रहा है कि धन से जुड़ी हुई शक्तियां या फिर पैसे से जुड़ी हुई शक्तियां। अब राष्ट्रपति को क्या-क्या शक्तियां हैं धन से जुड़ी हुई? देखो, दो तरीके के बिलों की मैंने बात की थी। एक बिल वो होते हैं जो प्रस्तुत करने से पहले जो है राष्ट्रपति साइन करता है, एक बिल वो होते हैं जो सारी वोटिंग हो जाने के बाद लास्ट में राष्ट्रपति साइन करता है। अब जो आपके धन विधेयक होते हैं, यानी कि पैसे से जुड़े हुए जो बिल होते हैं, वो जब प्रस्तुत किए जाते हैं सभाओं के अंदर, तो प्रस्तुत करने से पहले राष्ट्रपति के हस्ताक्षर लेने होते हैं। यानी कि पहले आपको राष्ट्रपति को कन्विंस करना पड़ेगा कि ये बिल सही है, धन के मामले में ये बिल सही है, तो राष्ट्रपति उस पर साइन करेगा, पूर्वानुमति देगा, उसके बाद ही वो बिल संसद में पेश किया जा सकता है, अन्यथा उससे पहले नहीं किया जा सकता। तो ये पावर वित्तीय शक्तियों में राष्ट्रपति के पास होती है। दूसरी शक्ति जो वित्तीय शक्तियों में राष्ट्रपति के पास होती है वो ये कि वो वार्षिक वित्तीय विवरण यानी कि केंद्रीय बजट को संसद के समक्ष रखता है। यानी कि जो भी केंद्रीय बजट होता है, जिसको हिंदी में वार्षिक वित्तीय विवरण कहते हैं, उसको राष्ट्रपति ही सामने रखता है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज और है, वो है आकस्मिक निधि। अब देखो क्या होता है कि कुछ अदृश्य व्यय होते हैं, यानी कि अदृश्य खर्चे आने वाले होते हैं, जो किसी भी मान लो कोई आपदा आ गई, बाढ़ आ गई, भूकंप आ गया, उसकी वजह से कोई नुकसान हो गया बहुत बड़ा, तो अदृश्य खर्चा कहते हैं उसे। तो उस खर्च के लिए अग्रिम भुगतान की व्यवस्था की जाती है, यानी कि एडवांस फंड जिसको कहते हैं हम लोग, कि पहले से ही आप फंड तैयार रखो कि ऐसा कोई खर्चा हो सकता है, तो उसका भी जो शक्ति है वो राष्ट्रपति के पास है। तो ये तीन वित्तीय शक्तियां हैं जो राष्ट्रपति के पास होती हैं। पहली कार्यकारी शक्ति थी, उसमें शक्तियां मैंने आपको बताई, दूसरी विधायी शक्ति, तीसरी वित्तीय शक्तियां, ठीक है। इसके बाद आती है न्यायिक शक्ति, जिसका आप सबको इंतजार रहता है। राष्ट्रपति अनुच्छेद बहत्तर के तहत प्राण दंड को स्थगित कर सकता है या फिर क्षमादान दे सकता है। यानी कि आपने सुना होगा कि राष्ट्रपति किसी की फांसी रुकवा सकते हैं, तो ऐसे में उनको ये पावर अनुच्छेद बहत्तर के तहत मिली हुई है कि राष्ट्रपति दंड देश को, यानी कि जो दंड का जो आदेश होता है उसको निलंबित कर सकते हैं, माफ कर सकते हैं या फिर परिवर्तित कर सकते हैं, जिससे उसे क्षमादान मिल सके, ठीक है। तो ये पावर राष्ट्रपति के हाथ में होती है। इसके अलावा सीजेआई यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या फिर सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश जिसको हम कहते हैं, उसकी नियुक्ति जो है राष्ट्रपति करते हैं। और उसके अलावा जितने भी आपके न्यायालय हैं उन सब में भी जो न्यायाधीश नियुक्त होते हैं वो भी राष्ट्रपति की पावर से ही नियुक्त किए जाते हैं। अच्छा, न्यायिक शक्तियों में एक शक्ति और है कि मान लो कि राष्ट्रपति किसी विधि या फिर कानून को लेके किसी उलझन में है, तो वो जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं उनसे सलाह ले सकते हैं, लेकिन राष्ट्रपति बाध्यकारी नहीं है उस सलाह को मानने के लिए, सिर्फ वो सलाह ले सकते हैं। तो ये तीन शक्तियां होती हैं जो न्यायिक शक्तियों के रूप में राष्ट्रपति को मिलती हैं। तो हमने अब तक चार मुख्य शक्तियों के बारे में बात की है, कार्यकारी, विधायी, वित्तीय और न्यायिक। अब हम लोग बात करते हैं चार इंटरेस्टिंग शक्तियों के बारे में, जिसमें से एक है सैन्य शक्ति, मतलब पांचवें नंबर पे आती है सैन्य शक्ति। मैं आपको बता दूं कि सैन्य बल जितने भी होते हैं हमारे, उनका जो सर्वोच्च सेनापति होता है, जिनका जो अध्यक्ष होता है, वो राष्ट्रपति होता है। ये वो पहली शक्ति है जो सैन्य शक्तियों के दौरान उनको मिलती है। आप कह सकते हो कि इन शक्तियों का जो अध्यक्ष होता है सैन्य शक्तियों का, वो राष्ट्रपति होता है। दूसरी शक्ति ये है कि जितने भी हमारी सेनाएं हैं, जल सेना, थल सेना और वायु सेना, इनके जो प्रमुख है ना, उन प्रमुखों की जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति करता है। यानी कि हर तरीके का सैन्य बल जो है उनका सेनापति राष्ट्रपति होता है। अच्छा, इसमें तीसरी शक्ति ये है कि मान लो कि किसी देश से कोई युद्ध होने वाला है, तो युद्ध की जो घोषणा है और युद्ध विराम की जो घोषणा है वो भी राष्ट्रपति ही करते हैं। आपने देखा होगा कि सेनापति होते हैं जो सबसे पहले हुंकार भरते हैं युद्ध की, तो सेनापति यहाँ पर कौन है? राष्ट्रपति ही है। तो राष्ट्रपति ही कहेंगे कि युद्ध शुरू हो रहा है और राष्ट्रपति ही कहेंगे कि युद्ध का विराम हो चुका है। छठवीं जो शक्ति है राष्ट्रपति की वो है आपातकालीन शक्तियां, यानी कि इमरजेंसी की शक्तियां। अब देखो, इसको याद रखना बहुत ही आसान है, इसमें तीन पॉइंट है। पहला है राष्ट्रीय आपातकाल, यानी कि जो देश में इमरजेंसी लगती है वो।
दूसरा है राष्ट्रपति शासन जो किसी राज्य में लगता है, और तीसरा है वित्तीय आपातकाल जो कि आपके डिफॉल्ट के टाइम पे लगता है। राष्ट्रीय आपातकाल तीन बार लगा है, उन्नीस सौ बासठ में लगा था युद्ध के दौरान, उन्नीस सौ इकहत्तर में लगा था, उस समय पाकिस्तान युद्ध चल रहा था, और उन्नीस सौ पचहत्तर में इंदिरा गांधी सरकार में लगी थी इमरजेंसी। ठीक है, तो आपको अनुच्छेद याद रखने हैं, तीन सौ बावन के तहत लगता है। राष्ट्रपति शासन जो है वो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन तथा अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ के तहत लगता है। ये राज्यों में लगता है, आपने देखा होगा कई राज्यों में लग चुका है, पंजाब में लग चुका है, राजस्थान में लग चुका है और भी कई राज्यों में लग चुका है। ठीक है, और जो वित्तीय आपातकाल होता है वो अनुच्छेद तीन सौ साठ के तहत लगता है। उसमें ये होता है कि कोई राज्य है या फिर इवन देश भी है, उसमें फाइनेंशियल स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, तो उस दौरान वित्तीय आपातकाल लगाना पड़ता है। तो इन तीनों आपातकालों की शक्तियां राष्ट्रपति के पास होती हैं। इसके बाद आता है सातवें नंबर की शक्ति, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट शक्ति है राष्ट्रपति की, इसको हम कहते हैं वीटो शक्ति। वीटो शक्ति क्या होती है कि अनुच्छेद 111 के तहत क्या होता है कि राष्ट्रपति के पास जब भी कोई बिल आता है पारित होने के लिए, तब राष्ट्रपति के पास तीन विकल्प होते हैं। कौन से तीन विकल्प होते हैं? पहला तो ये कि वो विधेयक पर अपनी स्वीकृति दे दे, साइन कर दे और आगे बढ़ा दे, ठीक है। दूसरा ये कि वो अपनी स्वीकृति को सुरक्षित रख ले, यानी कि अपने पास रख ले, इसको हम लोग कहते हैं पॉकेट वीटो। वहां राष्ट्रपति जो है वो अपनी स्वीकृति को किसी को बताते नहीं है, वो कहते हैं कि इस पे विचार होगा और जब इस पे साइन करना होगा तब कर दिया जाएगा, तो उसको कहते हैं पॉकेट वीटो। अब इसमें क्या है कि ये जो सीमा है, मतलब स्वीकृति रखने की सीमा जो है वो कितनी भी लंबी हो सकती है। ऐसे में क्या होता है कि बिल अटक भी जाते हैं कभी-कभी, तो ये ऑप्शन भी राष्ट्रपति के पास होता है। तीसरे विकल्प में राष्ट्रपति विधेयक को पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं। कौन से विधेयक को? धन विधेयक को छोड़ के कोई भी विधेयक आया हो उसको पुनर्विचार के लिए संसद को भेज सकते हैं एक बार। अगर संसद दूसरी बार उसे भेज रही है तब उसको साइन करना पड़ेगा, मतलब राष्ट्रपति को उस पर साइन करना पड़ेगा। तो इन तीन ऑप्शंस को, इन तीन विकल्पों को ही वीटो शक्ति कहा जाता है। अब देखो, कभी-कभी ये प्रश्न पूछा जाता है कि राष्ट्रपति को ये वीटो शक्ति दी क्यों गई है, तो देखो उसके कुछ एक कारण हैं। पहला कारण तो ये है कि संसद को जल्दबाजी और सही ढंग से विचार न किए गए विधान बनाने से रोकना। कभी-कभी क्या होता है कि जल्दबाजी में बहुत से विधेयक पास करवाने की कोशिश की जाती है, तो उसको रोकने के लिए भी कभी-कभी राष्ट्रपति जानबूझ के इस चीज़ को इस्तेमाल करते हैं। और दूसरा कारण ये है कि कोई असंवैधानिक विधान पारित ना हो जाए, तो उसको रोकने के लिए भी ये शक्ति दी हुई है राष्ट्रपति को। तो राष्ट्रपति को कभी-कभी स्वयं विचार करके इसको रोकना होता है, शक्ति का इस्तेमाल करना होता है। इसके बाद हमारी लिस्ट की आखिरी जो शक्ति है राष्ट्रपति की वो है कूटनीतिक शक्ति। इसमें क्या होता है, देखो अंतर्राष्ट्रीय संधियां जो होती हैं, जो समझौते होते हैं, वो राष्ट्रपति के नाम पर ही किए जाते हैं। जैसे आप देखते हो कि प्रधानमंत्री किसी दूसरे देश जाते हैं, वहां पर वो कोई चीज़ साइन करते हैं, किसी समझौते से किसी संधि पर साइन करते हैं, तो वो एक्चुअली प्रधानमंत्री कर तो रहे हैं, लेकिन ये सब कुछ राष्ट्रपति के नाम पे हो रहा है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर राष्ट्रपति ही होता है जो भारत का प्रतिनिधित्व करता है और जैसे राजदूत होते हैं दूसरे देशों में, उनको राष्ट्रपति ही भेजता है और दूसरे देशों के जो राजदूत आते हैं उनका स्वागत भी राष्ट्रपति ही करता है। तो ये जितनी भी कूटनीतिक शक्तियां हैं ये सभी राष्ट्रपति के अधीन आती हैं। तो दोस्तों हमारी लिस्ट की ये हैं आठ शक्तियां जो राष्ट्रपति को मिली हुई हैं। ये सारी शक्तियां इंपॉर्टेंट है। इनमें से ज़्यादातर शक्तियों का इस्तेमाल राष्ट्रपति सलाह पे करता है। किसकी सलाह? संसद के सदस्यों की सलाह, लोकसभा, राज्यसभा, ठीक है। इसके अलावा वीटो शक्ति जो है वो राष्ट्रपति को बहुत सुदृढ़ बनाती है। याद रखिए इनसे रिलेटेड जितने भी अनुच्छेद मैंने आपको बताए हैं वो सब आपको याद रखने हैं, उनसे क्वेश्चन बनते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भारत के उपराष्ट्रपति जी के बारे में, यानी कि उपराष्ट्रपति जी से जुड़े हुए अनुच्छेद, शपथ, उनका त्याग पत्र, उनके कार्य, उनकी शक्तियां, पदावधि, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब चूंकि हाल ही में मैंने आपको भारत के राष्ट्रपति जी के बारे में बताया है, उनके निर्वाचन के बारे में मैंने बताया था, उनके कार्य और शक्तियों के बारे में मैंने आपको बताया था, तो मैंने सोचा सीधा उपराष्ट्रपति जी के बारे में क्यों ना बताया जाए। अब आप ये सोचेंगे कि राष्ट्रपति जी के बाद सीधे प्रधानमंत्री जी बताने चाहिए, यार उपराष्ट्रपति जी कहाँ से आ गए। तो देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊं कि भारत में जो सबसे बड़ा पद माना जाता है वो है राष्ट्रपति, और दूसरे नंबर का जो सर्वोच्च पद है भारत में वो है उपराष्ट्रपति। तो पहले इनके बारे में जानना जरूरी है। तो मैं आपसे विनती करूंगा कि आप साथ के साथ नोट्स बनाते हुए चलेगा, जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि भारत के उपराष्ट्रपति का पद अमेरिका के उपराष्ट्रपति के पद की तर्ज पर बनाया गया है। यानी कि अमेरिका में यह सिस्टम था कि उपराष्ट्रपति होगा, उसके कार्य होंगे, तो उसे देखकर ये जो पद है ये भारत ने भी अपनाया है। अब इसको अपनाने का सबसे बड़ा कारण यह था कि राष्ट्रपति की अनुपस्थिति के अंदर उनका कार्यभार कौन संभालेगा, तो उपराष्ट्रपति का पद सिर्फ इसीलिए बना था। अगर हम बात करें उपराष्ट्रपति जी से जुड़े हुए अनुच्छेदों की, तो संविधान में अनुच्छेद तिरसठ है जो भारत के उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान दिखाता है। जैसे कि राष्ट्रपति के पद का प्रावधान दिखाने वाले अनुच्छेद थे, वैसे उपराष्ट्रपति के लिए भी है। इसके अलावा अनुच्छेद 64 यानी कि चौंसठ और नवासी, इन दो अनुच्छेदों के तहत राज्यसभा के सभापति का कार्य जो है वो उपराष्ट्रपति करते हैं। देखो अगर राष्ट्रपति मौजूद है तो उपराष्ट्रपति क्या करेगा, तो ऐसे में वो राज्यसभा के सभापति का रोल निभाएगा, मतलब वो उस समय सभापति होगा। और अनुच्छेद 70 उपराष्ट्रपति को यह ताकत देता है कि वो राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उनका कार्यभार संभालेगा। तो इन अनुच्छेदों से क्वेश्चंस बन जाते हैं, ऑब्जेक्टिव्स बन जाते हैं, तो आपको इसका ध्यान रखना है। इसके बाद बात करते हैं योग्यता की, मतलब वो क्या योग्यता है जो भारत का उपराष्ट्रपति रखता है तब वो जाके उपराष्ट्रपति बनता है। तो देखो इसमें कुछ एक इंपॉर्टेंट योग्यताएं हैं। सबसे पहली कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए, यानी कि वो भारत से ही बिलोंग करता हो, भारत में ही पैदा हुआ हो। दूसरा वो कि वो 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, मतलब एक भी दिन कम नहीं होना चाहिए, 35 वर्ष एक दिन का उसको होना चाहिए कम से कम, और उसके बाद उसकी उम्र कितनी भी हो सकती है। अच्छा, तीसरी जो योग्यता है कि वो राज्यसभा में सदस्य बनने के योग्य होना चाहिए। आपको याद होगा जब मैंने राष्ट्रपति बताया था आपको, तो राष्ट्रपति की योग्यता में वो लोकसभा का चुनाव लड़ने योग्य होना चाहिए था, यहाँ पे राज्यसभा कर देना है, मतलब उसका उल्टा कर देना है।
और इसके बाद चौथी योग्यता है कि वो किसी लाभ पद पर ना हो। देखो, जब भी कोई राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति बनता है या फिर कोई भी मंत्री पद पे आता है तो वो कोई लाभप्रद पे नहीं हो सकता, मतलब वो किसी सरकारी नौकरी में नहीं हो सकता कि सरकारी नौकरी अलग चल रही है और यहाँ पे पद पे अलग बैठा हुआ है। तो ये चार प्रमुख योग्यताएं हैं जो एक व्यक्ति के पास होनी चाहिए उपराष्ट्रपति बनने के लिए। अब ये सारी योग्यताएं हमेशा की तरह हर व्यक्ति के पास है, मतलब देश में हर व्यक्ति के पास है। वो राज्यसभा का मेंबर बन सकता है, पैंतीस वर्ष से ऊपर उसकी उम्र होगी, भारत का वो नागरिक होगा और वो किसी सरकारी नौकरी पे ना होगा, तो क्या वो उपराष्ट्रपति बन सकता है? वेल, यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम है कि उपराष्ट्रपति बनने से पहले आपको निर्वाचक मंडल जो कि चुनता है उपराष्ट्रपति को, उसमें से 20 तो आपके पास अनुमोदक होने चाहिए और 20 प्रस्तावक होने चाहिए, यानी कुल मिला के 40 सपोर्टर्स आपके पास होने चाहिए निर्वाचक मंडल से, और वो सपोर्ट हर किसी को नहीं मिलता है। तो ये जो पांचवी योग्यता है ये बहुत से लोगों को डिस्क्वालीफाई कर देती है। अच्छा, छठवीं योग्यता के अंदर अगर वो चुनाव लड़ रहा है, मान लो कि उसके पास सपोर्ट भी है तो वो चुनाव लड़ेगा, तो उसे पंद्रह हजार की राशि जो है वो जमा करवानी पड़ेगी। आपको याद होगा राष्ट्रपति के चुनाव में भी ऐसा ही होता है कि पंद्रह हजार की राशि जो है वो जमा करवानी पड़ती है। तो ये सारी चीजें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या फिर योग्यता है किसी के लिए उपराष्ट्रपति बनने के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है, मतलब उसको चुना कैसे जाता है। देखो, अगर आप बात करोगे इस प्रक्रिया की तो ये प्रक्रिया भी राष्ट्रपति के चुनाव की तरह ही होती है, यानी कि अप्रत्यक्ष या फिर परोक्ष, मतलब इसे भी डायरेक्ट जनता नहीं चुनती है, इसे निर्वाचक मंडल के कुछ सदस्य चुनते हैं। और चुनने की जो विधि होती है वो भी बिल्कुल राष्ट्रपति की तरह एकल संक्रमण मत विधि होती है, जहां पे गुप्त मतदान किया जाता है और उससे उन्हें चुना जाता है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि राष्ट्रपति के चुनाव में यानी कि निर्वाचन में और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में दो प्रमुख अंतर है। वो कौन से अंतर हैं? देखो, मैं इसे पार्टीशन करके समझाता हूं ताकि आपको याद रहे और आप इसको भूलो नहीं। देखो, एक तरफ है राष्ट्रपति और एक तरफ है उपराष्ट्रपति। राष्ट्रपति के निर्वाचन के टाइम पे संसद के कुछ निर्वाचित सदस्य वोट देते हैं। संसद में दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। उनमें से भी कुछ एक निर्वाचित सदस्य होते हैं जो वोटिंग करते हैं राष्ट्रपति के लिए। अच्छा, अब उपराष्ट्रपति की बात करोगे तो वहां पे निर्वाचित सदस्य तो होते ही हैं, साथ में मनोनीत सदस्य भी होते हैं। मतलब आपको पता है राज्यसभा के अंदर बारह सदस्य चुन के आते हैं जिन्हें राष्ट्रपति चुनते हैं, वो बारह सदस्य और दो एंग्लो इंडियन सदस्य भी होते हैं। अब आप ध्यान दीजिए कि ये जो बारह सदस्य हैं और दो एंग्लो इंडियन सदस्य हैं, इनको राष्ट्रपति चुनने का अवसर नहीं दिया जाता, मतलब इनको वोटिंग करने का अवसर नहीं दिया जाता। लेकिन यहाँ पे जब उपराष्ट्रपति की बात आती है तब इनको वोटिंग करने का अवसर दिया जाता है। तो दोनों में फ़र्क क्या है कि यहाँ पर सिर्फ निर्वाचित सदस्य होते हैं और यहाँ पे दोनों होते हैं, मनोनीत भी होते हैं। दूसरा अंतर ये है कि राष्ट्रपति चुनने के टाइम पे राज्य विधानसभाएं जितनी होती है, जितनी भी राज्य की विधानसभाएं होती है, उनके निर्वाचित सदस्य भी वोटिंग करते हैं, मतलब वो भी आकर के वोट करते हैं। लेकिन जब उपराष्ट्रपति की बात आती है तो वहां पे राज्य विधानसभा के सदस्य वोट नहीं करते हैं। तो ये जो दो अंतर हैं इससे आपको निर्वाचन याद रहेगा, राष्ट्रपति का भी और उपराष्ट्रपति का भी। अब देखो यहाँ पे एक सवाल पूछा जा सकता है कि राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति उनकी सीट पर बैठता है, तो ऐसे में उपराष्ट्रपति के चुनाव में इतनी ढिलाई क्यों, मतलब वहां पे विधानसभाओं को क्यों शामिल नहीं किया जाता है? तो देखो इस पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर का एक बयान था, एक सोच थी, वो सुन लेते हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर कहते थे कि जो राष्ट्रपति होता है वो राष्ट्र का प्रमुख होता है, उसमें केंद्र तथा राज्य दोनों के प्रशासन करने की शक्तियां निहित होती हैं। इस प्रकार उसके चुनाव में यह आवश्यक है कि न केवल संसद के सदस्य अपितु राज्य विधायिका के भी सदस्य भी इसमें भाग ले। परंतु उपराष्ट्रपति के कार्य सामान्य है, मतलब सिंपल है, नॉर्मल है। उनका मुख्य कार्य राज्यसभा की अध्यक्षता करना है। मैंने अभी आपको बताया था कि राज्यसभा का जो सभापति होता है वो उपराष्ट्रपति होता है, तो मेनली उसके पास कोई ज्यादा काम होता नहीं। तो ऐसे में उसके चुनाव के लिए राज्य विधायिकाओं की जरूरत नहीं होती है, लेकिन राष्ट्रपति के लिए जरूरत होती है। इसके बाद आती है उपराष्ट्रपति की शपथ या प्रतिज्ञान। अब उपराष्ट्रपति किसके सामने शपथ लेता है या फिर उसको शपथ कौन दिलवाता है, तो उसका जवाब है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति ही होता है जो उपराष्ट्रपति को शपथ दिलाता है, तो इस बात को आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर उपराष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र किसी को देना हो तो वो भी राष्ट्रपति को ही देता है, मतलब शपथ भी राष्ट्रपति दिलाएगा और त्याग पत्र भी राष्ट्रपति ही ग्रहण करेगा। अगर आपको याद आ रहा हो, राष्ट्रपति को अगर त्याग पत्र देना हो तो वो उपराष्ट्रपति को देता है और उपराष्ट्रपति को देना हो तो वो राष्ट्रपति को देता है। तो इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे को त्याग पत्र दे सकते हैं। अच्छा, अगर राष्ट्रपति को अपने पद से हटाना होता था तो उनके महाभियोग की प्रक्रिया होती थी, तो अगर उपराष्ट्रपति को हटाना हो तो क्या करेंगे? वेल, मैं आपको बता दूं कि उनके लिए कोई स्पेशल महाभियोग की प्रक्रिया नहीं है। अगर उपराष्ट्रपति गैर संवैधानिक तरीके से चल रहे हैं तो करना यह होता है कि राज्यसभा के अंदर एक पारित करना होता है संकल्प, ठीक है, कि उनको हटाना है, फिर उसको लोकसभा में भेजा जाता है, लोकसभा में पूर्ण बहुमत से वो चीज़ पास होती है और उसके बाद उनको हटा दिया जाता है। लेकिन राज्यसभा में संकल्प पारित करवाने से पहले या फिर पेश करने से पहले चौदह दिन पहले एक अग्रिम सूचना जो होती है वो उपराष्ट्रपति को दी जाती है। अगर उन चौदह दिनों के अंदर वो अपना त्यागपत्र दे देते हैं तो फिर वो पारित नहीं होगा, वो तुरंत वैसे ही हट जाएंगे। लेकिन अगर वो नहीं देते अपना त्यागपत्र तब उन्हें बहुमत से हटाया जाता है। अच्छा, इसी में एक उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? पांच वर्ष का होता है। हमको पता है जब तक वो पांच वर्ष तक पूरा कर ले तब तक वो रहते हैं। अच्छा, पांच वर्ष पूरा हो जाने के बाद भी उपराष्ट्रपति अपने पद पर बने रह सकते हैं। कब तक? जब तक उनकी जगह पे कोई दूसरा उत्तराधिकारी ना आ जाए। तो ऐसे में एक सवाल पूछा जाता है कि उपराष्ट्रपति के पद की रिक्तता के क्या-क्या कारण हो सकते हैं, तो आप पांच कारण दे सकते हो। पहला, उनकी पांच वर्षीय पदावधि की समाप्ति होने पर।
दूसरा, उनके त्यागपत्र दे देने पर। तीसरा, उन्हें बर्खास्त करने पर। चौथा, अचानक से उनकी मृत्यु हो जाने पर। और पांचवा, कि अगर मान लो पता चले कि वो अयोग्य हैं बीच में ही, तो उनका तुरंत निर्वाचन अवैध घोषित कर दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं उपराष्ट्रपति से जुड़ी हुई शक्तियों एवं कार्यों के लिए। वैसे मैं आपको बता दूं कि उपराष्ट्रपति के पास बहुत ज़्यादा कार्य नहीं होता है। जैसे राष्ट्रपति के पास बहुत से कार्य होते हैं, मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, लेकिन इनके पास मेनली दो कार्य होते हैं। पहला कार्य ये होता है कि वो राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करते हैं। ये बात मैं आपको बता चुका हूँ कि अगर राष्ट्रपति मौजूद हैं तो उपराष्ट्रपति का कार्य यही है कि आप सभापति बनो, ठीक है। और दूसरा कार्य यह है कि अगर राष्ट्रपति अनुपस्थित हो जाए तो ऐसे में आप राष्ट्रपति का कार्यभार संभालो। अच्छा, इसी में एक इंटरेस्टिंग सवाल बनता है कि जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की जगह कार्यभार संभालते हैं तो उस समय सभापति कौन होता है? मतलब क्या वो सभा को संभालते हैं, राज्यसभा को? नहीं, उस समय राज्यसभा के उपसभापति होते हैं, वो संभालते हैं राज्यसभा को। तो ये सारे वो पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर बहुत से ऑब्जेक्टिव्स, बहुत से प्रश्न बनते हैं एग्जाम्स के अंदर। अच्छा, कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और हैं जो मैं आपको स्पेशली बता देता हूं जिनसे सवाल बन सकता है। सबसे पहली चीज़ तो है उपराष्ट्रपति का वेतन। देखो, उपराष्ट्रपति ज़्यादातर समय जो है राज्यसभा के सभापति रहते हैं, तो एज ए सभापति उनको वेतन मिलता है। आपको पता है कि राज्यसभा के सभापति का जो वेतन है वो चार लाख रुपए है आज की तारीख में, वर्तमान डेट में, तो उनको उतना ही वेतन मिलता है। लेकिन अगर मान लो कि वो राष्ट्रपति का कार्यभार संभाल रहे हों तो राष्ट्रपति को मिलने वाला सारा वेतन, सारे भत्ते उपराष्ट्रपति को मिलते हैं, मतलब सारी सुविधाएं उनको दी जाती है उस टाइम पे। अगला जो जरूरी पॉइंट है, जैसा कि मैंने बताया कि राज्यसभा के सभापति होते हैं उपराष्ट्रपति, लेकिन वो राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं। इस चीज को समझो कि वो राज्यसभा के सभापति तो हैं लेकिन राज्यसभा के मेंबर नहीं है, उस टाइम पे सदस्य नहीं है। तो ऐसे में कोई वोटिंग होती है, किसी बिल को लेके कोई वोटिंग होती है राज्यसभा में, तो उसमें सभापति वोट नहीं कर सकते जनरली। लेकिन अगर मान लो कि कोई बिल आया है और उसमें अटक गया है मामला, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पे अटक गया है, तो ऐसे में निर्णायक मत देने का जो अधिकार है वो सभापति को होता है, यानी कि उपराष्ट्रपति को होता है, तो वहां पे वो वोट दे सकते हैं। अगला जरूरी पॉइंट ये है कि अगर उपराष्ट्रपति का चुनाव या फिर निर्वाचन में कोई दिक्कत हो जाए, कोई वाद आ जाए, तो उस वाद का जो निपटारा है वो सुप्रीम कोर्ट करता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट नहीं करता है, सेशन कोर्ट नहीं करता है, या फिर हाई कोर्ट नहीं करता है, ठीक है, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट करता है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये जो निर्वाचन है, ये जो चुनाव है उपराष्ट्रपति का, ये कौन करवाता है? चुनाव आयोग करवाता है। तो दोस्तों ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिससे ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनते हैं एग्जाम्स के अंदर उपराष्ट्रपति के बारे में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भारत के प्रधानमंत्री के बारे में। नहीं नहीं, मैं नरेंद्र मोदी जी के बारे में नहीं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं भारत के प्रधानमंत्री पद के बारे में। कौन होता है प्रधानमंत्री, सरकार में इसका पद क्या है, ये राष्ट्रपति से किस तरह जुड़े हुए हैं, इसके शक्ति व कार्य क्या होते हैं, ये शपथ किसे देता है, त्यागपत्र किसे देता है, अनुच्छेद क्या है इससे जुड़े हुए, ये सारी चीजें आज मैं आपको बताऊंगा जिससे जुड़े हुए बहुत से प्रश्न बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो एंड तक बने रहिएगा। तो शुरुआत करते हैं भारतीय संविधान के साथ। देखो, भारतीय संविधान ने हमें जो व्यवस्था दी है वो है संसदीय व्यवस्था, बोले तो पार्लियामेंट्री सिस्टम। अब ये जो संसदीय व्यवस्था है इसमें दो हेड होते हैं, एक राष्ट्रपति और एक प्रधानमंत्री। अब ये राष्ट्रपति क्या होता है? देखो, ये जो राज्य है, ये जो पूरा राष्ट्र है, पूरा देश है, इसका एक प्रमुख चेहरा होता है जिसको हम कहते हैं राष्ट्रपति। लेकिन ये जो राष्ट्र है, ये जो भारत है, इसमें जो सरकार चलती है, जिस वक्त मान लो कोई सत्ताधारी सरकार है, उसका जो प्रमुख चेहरा होता है उसे हम कहते हैं प्रधानमंत्री। तो आप ये कह सकते हो कि जो राष्ट्रपति होता है वो नाम मात्र का प्रमुख होता है, वहीं जो प्रधानमंत्री होता है वो सरकार के अनुसार वास्तविक प्रमुख होता है, जिसके पास काफी सारी शक्तियां होती है जिसे वो प्रयोग में लेता है। अब ये जो व्यवस्था है वो बेसिकली ब्रिटेन से प्रभावित है। ब्रिटेन में भी प्रधानमंत्री होता है, प्राइम मिनिस्टर होता है, ये बात हम जानते हैं, लेकिन वहां पे राष्ट्रपति की जगह कौन होता है? ताज होता है। ताज आपको पता है ना, जिसमें कोहिनूर लगा हुआ है। तो ब्रिटेन के अंदर जिस तरह ताज होता है वैसे ही भारत के अंदर राष्ट्रपति होता है। अब अगर हम बात करें प्रधानमंत्री से जुड़े हुए अनुच्छेदों के बारे में, तो देखो कोई स्पेशल अनुच्छेद नहीं है जो प्रधानमंत्री के लिए हो, लेकिन अगर आप बात करोगे अनुच्छेद चौहत्तर की, आर्टिकल चौहत्तर की, उसमें यह कहा गया है कि राष्ट्रपति को सहायता एवं सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होता है। उस मंत्रिपरिषद का जो हेड होता है, प्रमुख होता है, वही प्रधानमंत्री होता है। तो ये अनुच्छेद चौहत्तर इस बारे में बात करता है कि प्रधानमंत्री की राष्ट्रपति के लिए स्थिति क्या है। इसके बाद अगर आप अनुच्छेद 75 की बात करोगे तो वहां पे कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेगा। आपको पता है सरकार में प्रधानमंत्री होता है, प्रधानमंत्री के नीचे मंत्रिपरिषद होता है जिसको आप कैबिनेट भी कह सकते हो। तो अब होता यह है कि ये जो कैबिनेट के मंत्री होते हैं अलग-अलग फील्ड के होते हैं, कोई रेलवे का, कोई कहाँ का, कोई कहाँ का। तो इनकी जो नियुक्ति है वो भी राष्ट्रपति ही करता है, लेकिन प्रधानमंत्री की सलाह पर करता है। मतलब जिसके बारे में प्रधानमंत्री कहेगा उन्हीं मंत्रियों को नियुक्त करेगा राष्ट्रपति। तो ये दो अनुच्छेद हैं जो आपको प्रधानमंत्री के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी देते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री की नियुक्ति के बारे में। अब दोस्तों मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूं कि प्रधानमंत्री की सदैव नियुक्ति होती है, निर्वाचन नहीं होता है। निर्वाचन क्या होता है? जैसे आपके इलाके में किसी ने चुनाव लड़ा है, इलेक्शन लड़ा है, तो उस स्थिति में मान लो कि आप उसको वोट करके आए हो तो वो निर्वाचित हो गया, मतलब उसको आपने चुन लिया। वहीं दूसरी तरफ अगर मान लो कि राष्ट्रपति है, उनका भी निर्वाचन होता है, उनको कौन चुनता है? प्रतिनिधि चुनते हैं। जो प्रतिनिधि आपने चुने हैं निर्वाचित सदस्य, वो उनको जाकर के चुनते हैं। लेकिन अगर आप बात करोगे प्रधानमंत्री की, तो जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है उसका जो कोई भी एक नेता होता है उसकी नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति द्वारा, चुना किसी के द्वारा नहीं जाता प्रधानमंत्री को। जैसे कि मान लो कि कोई दल है जिसने बहुमत प्राप्त किया है, लोकसभा के अंदर बहुमत प्राप्त किया है या राज्यसभा में बहुमत प्राप्त किया है, जिसके एमपीज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जीत गए हैं, तो अब उसका जो सबसे प्रमुख नेता होगा, जो कि सबसे ज़्यादा मान्य होगा, जिसके पास सबका कॉन्फिडेंस होगा, उसकी नियुक्ति करेगा राष्ट्रपति। लेकिन अगर मान लो कि एक ऐसी परिस्थिति बन जाए कि किसी भी राजनीतिक दल के पास बहुमत ना हो, मान लो कि दो पार्टीज हैं तो 50-50% हो गया, या तीन पार्टीज हैं तो 33-33% हो गया, तो उस समय, उस समय जो राष्ट्रपति होगा वो किसी भी दल में से, जिस दल का गठबंधन सबसे बड़ा हो, उसमें से कोई भी एक नेता लेगा और उसको एज ए प्रधानमंत्री नियुक्त कर देगा। अब जिस व्यक्ति को राष्ट्रपति एज ए प्रधानमंत्री चुनते हैं उसे एक माह यानी कि एक महीने का टाइम दिया जाता है कि आप अपने दल के अंदर विश्वास मत हासिल करें। देखिए, जब भी किसी दल का नेता नियुक्त किया जाता है तो वो किस आधार पर किया जाता है? वो विश्वास के आधार पर किया जाता है, जिसको सब सपोर्ट करते हो। अब इसे तो राष्ट्रपति ने चुना है, तो इसको पहले विश्वास मत हासिल करना पड़ेगा सभी से कि हाँ सब इसके सपोर्ट में हैं, अन्यथा अगर वो नहीं कर पाया तो फिर राष्ट्रपति दूसरे आदमी को चुनते हैं। अब देखो, इस तरीके से राष्ट्रपति ने एक बार एक प्रधानमंत्री को चुना था, साल था उन्नीस सौ उन्यासी। उस समय तत्कालीन राष्ट्रपति थे नीलम संजीव रेड्डी। उस समय जब मोरारजी देसाई की सरकार गिरी तो उन्होंने चौधरी चरण सिंह को, गठबंधन के नेता थे जो, उनको प्रधानमंत्री नियुक्त किया था। यही चीज दूसरी बार ज्ञानी जैल सिंह जी, जो हमारे फॉर्मर राष्ट्रपति थे, उन्होंने की थी जब इंदिरा गांधी की हत्या हुई थी उन्नीस सौ चौरासी में, तो राजीव गांधी जी को प्रधानमंत्री उन्होंने बनाया था और बाद में पूरे दल ने यानी कि पूरे कांग्रेस ने उन्हें अपना नेता स्वीकार कर लिया, विश्वास मत उन्होंने हासिल कर लिया। तो इस तरीके से आप उदाहरण अपने उत्तर में देंगे तो और भी अच्छा लगेगा। देखिए, उदाहरण का फायदा यह होता है कि जो एग्जामिनर होता है उसको लगता है कि छात्र या छात्रा को political science की हिस्ट्री के बारे में नॉलेज है। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में, जैसे कि प्रधानमंत्री का राज्यसभा और लोकसभा में से किसी एक का मेंबर होना जरूरी है। देखो, एक बात हम लोग जानते हैं कि एक व्यक्ति एक समय पे राज्यसभा और लोकसभा का मेंबर नहीं हो सकता। या तो प्रधानमंत्री लोकसभा से चुन के आएगा या राज्यसभा से चुन के आएगा। अगर आप बात करोगे राज्यसभा की तो डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे, वो राज्यसभा से चुन के आए थे, और वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी लोकसभा से चुन के आए हैं। ठीक है। अच्छा, अगर मान लो कि राष्ट्रपति ने किसी व्यक्ति की एज ए पीएम जो है नियुक्ति कर दी हो और वो दोनों सदन में से किसी का मेंबर नहीं है, ना लोकसभा का ना राज्यसभा का, तो ऐसे में उसे छह माह का वक्त दिया जाता है कि वो लोकसभा और या फिर राज्यसभा इनमें से किसी एक का मेंबर जरूर बन जाए। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री के शपथ, त्यागपत्र, वेतन तथा शर्तों के बारे में। देखो, प्रधानमंत्री शपथ किसके समक्ष लेता है? राष्ट्रपति के समक्ष लेता है। हमें मालूम है कि सबको राष्ट्रपति के सामने शपथ लेनी पड़ती है, तो प्रधानमंत्री भी राष्ट्रपति के सामने शपथ लेते हैं। बात करें उनके कार्यकाल की, अब देखो कार्यकाल की जब भी बात आती है ना तो लोग सीधे लिख देते हैं कि पाँच वर्ष। देखो पाँच वर्ष बात तो सही है, लेकिन पाँच वर्ष से पहले एक चीज़ आप समझो कि राष्ट्रपति जो हैं वो बहुमत ना होने पर किसी प्रधानमंत्री को पहले ही हटा सकते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यानी कि प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पर अपने पद पर बने रहते हैं। जब तक उसके पास बहुमत है तब तक तो ठीक है, जब तक विश्वास मत है तब तक तो ठीक है, अचानक से अविश्वास मत आ जाए तो उन्हें हटाया भी जा सकता है। तो प्रधानमंत्री का जो कार्यकाल होता है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पर डिपेंड करता है कि अगर उसके पास बहुमत है और विश्वास है तब तो वो बने रहेंगे, अन्यथा हटा दिए जाएंगे। और मान लो कि हमेशा के लिए बहुमत है तब उनका जो कार्यकाल है वो पाँच वर्ष का होता है। अब बात करोगे त्याग पत्र की, तो अगर शपथ राष्ट्रपति के सम्मुख दी है तो त्याग पत्र भी राष्ट्रपति को ही देंगे प्रधानमंत्री, ठीक है, इस बात को भी आपको याद रखना है। इसके बाद अगर आप बात करोगे वेतन की, तो देखो अगर आप वेतन देख रहे हो तो प्रधानमंत्री का वेतन वही होता है जो सांसदों को दिया जाता है। क्यों? क्योंकि सांसदों के आधार पर ही बहुमत मिलता है। तो जो संसद होती है, मतलब संसद भवन होती है, वो सांसदों का और प्राइम मिनिस्टर यानी कि प्रधानमंत्री का वेतन बैठ के तय करती है। बात करते हैं प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु की। देखो अभी मैंने कहा कि या तो प्रधानमंत्री लोकसभा से चुना जाता है या फिर राज्यसभा से चुना जाता है। तो अगर वो लोकसभा से चुन के आ रहा है तब उसकी न्यूनतम आयु 25 वर्ष तो होनी ही चाहिए, ठीक है। और अगर वो राज्यसभा से चुन के आ रहा है तब उस वक्त उसकी न्यूनतम आयु 30 वर्ष होनी चाहिए। तो पूछा जाता है कभी राज्यसभा के लिए कभी लोकसभा के लिए, और अगर मान लो किसी के लिए नहीं पूछा है, सिर्फ ये पूछा है कि प्रधानमंत्री बनने की न्यूनतम आयु क्या है, तब आप 25 वर्ष लिख सकते हैं लोकसभा के अनुसार। वहीं प्रधानमंत्री बनने की अधिकतम आयु क्या होगी, तो उसकी कोई लिमिट नहीं है। आपको पता होगा कि हमारे देश के सबसे ज्यादा उम्र दराज, मतलब सबसे ज्यादा उम्र में बनने वाले जो प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? मोरारजी देसाई। 80 से ऊपर उम्र थी उस समय उनकी, तब वो बने थे। तो ऐसे में कोई लिमिट नहीं है कि आप अधिकतम आयु क्या रखेंगे। और बात करेंगे अधिकतम बार, मतलब कितनी बार पीएम बन सकते हैं वो, तो इसकी भी कोई लिमिट नहीं है। जब तक उनके पास बहुमत है, जब तक उनको बहुमत मिल रहा है लोकसभा या राज्यसभा में, तब तक वो पीएम बन के आते रहेंगे। तो इस तरीके से ये कुछ पॉइंट्स थे जो शपथ और शर्तों के अंदर थे। आपको याद रखना है कि प्रधानमंत्री का कार्यकाल निश्चित नहीं होता है। वैसे पाँच वर्ष आप लास्ट में लिखेंगे, लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिससे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं प्रधानमंत्रियों की शक्ति एवं कार्यों के बारे में, जिससे बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। अब देखो, अगर आप बात करोगे प्रधानमंत्री की शक्ति और कार्यों के बारे में, तो कई तरीके से उनकी शक्तियां विभाजित हैं। जैसे मंत्री परिषद के संबंध में अलग शक्ति है, राष्ट्रपति के संबंध में अलग है, संसद के संबंध में अलग है, और कुछ एक अलग और दे रखी है। शुरुआत करते हैं मंत्री परिषद के संबंध से। पहली शक्ति, पहली शक्ति तो ये है कि जब मंत्री परिषद बनता है तो उसके जो मंत्री होते हैं वो प्रधानमंत्री की सिफारिश पर बनते हैं, यानी कि राष्ट्रपति को सिफारिश करेगा प्रधानमंत्री, तब जाकर के ये मंत्री चुने जाएंगे। तो वो जिसे चाहे वो मंत्री बना सकता है, नियुक्त कर सकता है। दूसरी शक्ति ये है कि वो किसी भी मंत्री को कोई भी मंत्रालय दे सकता है। जैसे किसी को रेलवे दे रखा है तो किसी को खाद्य मंत्रालय दे रखा है, तो वो किसी को भी दे सकता है और बीच में कभी भी फेरबदल भी करवा सकता है। अच्छा, तीसरी शक्ति में वो किसी भी मंत्री को त्यागपत्र देने या फिर राष्ट्रपति को उसे बर्खास्त करने की सलाह दे सकता है, ठीक है, मतलब वो किसी को भी लगवा सकता है, किसी को भी हटवा सकता है। और उसकी अगली शक्ति ये है कि अगर वो खुद त्यागपत्र दे दे तो उसका पूरा मंत्रिमंडल बर्खास्त हो जाएगा। भाई सोच के देखो कि सारे मंत्री उसी के कहने पे काम कर रहे हैं और जो मेन कड़ी है वही अगर त्यागपत्र दे दे तो इनके पास करने के लिए कुछ बचेगा नहीं मंत्रिमंडल के पास। तो इस स्थिति में मंत्रिमंडल स्वतः ही विघटित हो जाएगा। तो इसका मतलब मंत्रिमंडल के लिए प्रधानमंत्री इंपॉर्टेंट है। और मान लो कि मंत्रिमंडल में कोई मंत्री है जो वैसे ही इस्तीफा दे देता है, तो उस समय कोई फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ एक रिक्तता आ जाएगी जिसको भरने का कार्य प्रधानमंत्री करेंगे, यानी कि दूसरे की नियुक्ति करवाएंगे। यही कारण है कि अगर आपने देखा हो कि कैबिनेट मंत्री कभी भी सीधे सीधे इस्तीफा नहीं देते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि उनकी जगह खाली होगी तो दूसरा कोई आएगा जरूर। प्रधानमंत्री की दूसरी शक्ति और कार्य जो है वो राष्ट्रपति के संबंध में है। अच्छा, वो कैसे हैं? वहां पे जो प्रधानमंत्री है वो राष्ट्रपति को नियुक्ति करने के लिए कहता है। किस किस की नियुक्ति? भारत का महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल, भारत का महानियंत्रक, महालेखा परीक्षक, संघ के लोक सेवा आयोग के सदस्य, यानी कि ऐसे बहुत से इंपॉर्टेंट अधिकारी हैं जो कि प्रधानमंत्री नियुक्त करने के लिए कहता है राष्ट्रपति को, जो कि बहुत सारा काम करते हैं। तो ऐसे में राष्ट्रपति के संबंध में भी प्रधानमंत्री को बहुत सी शक्तियां प्राप्त हैं और वो बहुत से कार्य करवा सकता है। प्रधानमंत्री का दूसरा कार्य ये है राष्ट्रपति के लिए कि अगर राष्ट्रपति किसी योजना की कोई जानकारी अगर उनसे मांगे तो वो जानकारी उपलब्ध कराने का काम भी प्रधानमंत्री ही करते हैं। तो इस तरीके से राष्ट्रपति के संबंध में प्रधानमंत्री की ये शक्तियां हैं। अब बात करते हैं कि प्रधानमंत्री की संसद के संबंध में क्या शक्तियां हैं। देखो, पहला तो ये है कि प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को किसी भी समय लोकसभा को विघटित करने की सिफारिश कर सकता है, यानी कि कभी भी विघटन करवाना हो तो राष्ट्रपति को कह के वो विघटन करवा सकता है लोकसभा का। दूसरा यह है कि वो सभा पटल पर सरकार की नीतियों की घोषणा करता है। जैसे कि मान लो कि कोई नया बिल आना हो या कोई नया कानून आना हो या कोई नई घोषणा करनी हो किसी योजना के तहत, तो वो सभा पटल पे कौन करता है? प्रधानमंत्री करता है, सबके सामने सबके समक्ष वही रखता है। तो ये संसद के संबंध में उन्हें शक्तियां एवं कार्य प्राप्त हैं। इसके बाद कुछ एक अन्य शक्तियां और अन्य कार्य आते हैं, वो भी देख लेते हैं। सबसे पहली शक्ति तो ये है कि जैसे आज नीति आयोग है, पहले योजना आयोग हुआ करता था जो पंचवर्षीय योजनाएं बनाता था, आजकल नीति आयोग है जो तीन, सात और पंद्रह वर्ष की योजनाएं बनाता है। तो ये जितने भी आयोग है इन सब का जो हेड होता है, प्रमुख होता है, अध्यक्ष होता है, वो प्रधानमंत्री होता है। दूसरा ये है कि वो राष्ट्र की विदेश नीति को मूर्त रूप देता है। अब इसका क्या मतलब है? जैसे कोई विदेश नीति है, कोई विदेश संधि है, कोई समझौता है या किसी पे साइन करना है, तो वहां जाता है प्रधानमंत्री और साइन करके आता है। आप लोग देखते हो कि प्रधानमंत्री कितने सारे दौरे करते हैं, विदेश दौरे। तो विदेश नीति के लिए मूर्त रूप का काम करता है प्रधानमंत्री। तीसरा ये कि वो केंद्र सरकार का मुख्य प्रवक्ता होता है, यानी कि केंद्र सरकार की तरफ से वही बोलता है पब्लिक के साथ। आपने देखा होगा मोदी जी के आठ बजे के शोज आपने देखे होंगे, नोटबंदी से शुरू हुए थे और कभी भी संबोधन आता है तो वो जो संबोधन है वो केंद्र सरकार की तरफ से होता है जो मोदी जी यानी कि प्रधानमंत्री करता है। चौथा ये कि कोई आपातकाल आ जाए, कोई आपदा आ जाए, तो उस समय जो प्रबंधन प्रमुख होगा वो प्रधानमंत्री होगा। और इसी में एक कार्य और शक्ति आता है कि वो सेनाओं का, जितनी भी हमारी सेनाएं हैं उनका राजनीतिक प्रमुख होता है। आपने देखा होगा कि सेनाओं के लिए कुछ एक सेफ्टी फैसले जो है सरकार लेती है, तो उसमें जो प्रमुख होता है वो प्रधानमंत्री ही होता है। तो इस तरीके से कुछ एक शक्तियां एवं कार्य होते हैं जो एक प्रधानमंत्री को मिलते हैं। अब देखो, आप जितना ज़्यादा पढ़ोगे आपको उतने ज़्यादा पॉइंट्स मिलेंगे, लेकिन अगर आपके पास दो तीन दो तीन पॉइंट्स भी हैं याद करने के लिए तो आप इजीली एग्जाम में लिख के आओगे। इसके अलावा आपको उदाहरण भी लिखने हैं, जैसा कि मैंने बताया कि एग्जामिनर को लगना चाहिए कि आप पॉलिटिकल हिस्ट्री से वाकिफ़ हो, ठीक है। तो दोस्तों ये हो जाता है प्रधानमंत्री का ब्यौरा जो मैंने आपको दिया है। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें आई हैं, इन सभी चीज़ों का मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपने नोट्स बना लिया हो। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा केंद्रीय मंत्री परिषद के बारे में, जिसे इंग्लिश में सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स भी कहा जाता है। मंत्री परिषद यानी कि एक तरीके का मंत्रियों का समूह होता है जो केंद्र स्तर पर हो या राज्य स्तर पर हो, दोनों जगह सरकार का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, या यूं कह लो कि यही सरकार होता है। अब इसे समझने के लिए आपको ये चीज़ समझनी होगी कि भारत में संसदीय व्यवस्था यानी कि पार्लियामेंट्री सिस्टम अपनाया गया है। अब संसद के तीन महत्वपूर्ण अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। अब इस राष्ट्रपति को हम भारत का संवैधानिक मुखिया कहते हैं, यानी कि इसे भारत का शासन चलाना होता है। अब ये अकेले तो शासन चलाएगा नहीं, इसके लिए ये अपॉइंट करता है लोगों को, जिससे वो अलग-अलग कार्य करवाता है। उन लोगों को हम मंत्री या मिनिस्टर कहते हैं और उनके ग्रुप को मंत्री परिषद कहते हैं, यानी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहते हैं। उनका जो हेड होता है उसे सबसे बड़ा मंत्री यानी कि प्रधानमंत्री कहा जाता है, पीएम कहा जाता है। ये जो मंत्री परिषद है ये अपनी सलाह और परामर्श राष्ट्रपति को देता है और राष्ट्रपति उस पर साइन करता है। लेकिन यहाँ पे समझने लायक बात यह है कि जो मंत्री परिषद है कि मान लो कि कोई बिल, कोई विचार जो है राष्ट्रपति को देता है साइन करने के लिए, तो राष्ट्रपति एक बार के लिए पुनर्विचार करने के लिए उसको मंत्री परिषद के पास भेज सकता है कि नहीं यार इसमें यह चीज़ ठीक नहीं है। लेकिन मान लो कि ये मंत्री परिषद दूसरी बार उस बिल को वापस भेजता है, तो ऐसे में राष्ट्रपति को साइन करना पड़ेगा। तो आप ये कह सकते हो कि सारी पावर राष्ट्रपति के पास से उठ के कहाँ चली गई, मंत्री परिषद के पास चली गई, या यूं कह लो कि मंत्री परिषद के हेड प्रधानमंत्री के पास चली गई। तो ऐसे में असली पावरफुल राष्ट्रपति ना होके मंत्री परिषद हो जाता है। तो उसी मंत्री परिषद की पावर्स, कार्य, नियुक्ति, गठन, शर्त, वेतन सब देखना है हमें। अब देखो, संविधान में मंत्री परिषद के बारे में दो महत्वपूर्ण अनुच्छेदों में बताया गया है। एक है अनुच्छेद चौहत्तर और एक है अनुच्छेद पिचहत्तर। बात करें अनुच्छेद चौहत्तर की तो उसमें लिखा है कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने हेतु एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा। राष्ट्रपति मंत्री परिषद के परामर्श के अनुसार ही कार्य करेगा। तथापि यदि राष्ट्रपति चाहे तो एक बार में मंत्री परिषद से पुनर्विचार करने के लिए कह सकता है, लेकिन मंत्री परिषद द्वारा दोबारा भेजने पर राष्ट्रपति को उसकी सलाह माननी पड़ेगी। तो ये वही बात हो गई जो मैंने अभी आपको बताई। इसी में जो दूसरा पॉइंट है वो कहता है कि मंत्रियों द्वारा राष्ट्रपति को दी गई सलाह की जांच किसी न्यायालय द्वारा नहीं की जा सकती। अब यह भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मंत्री परिषद ने कोई सलाह दे दी, गलत सलाह दे दी, उसके ऊपर जो है साइन कर दिया राष्ट्रपति ने, मान लो कि साइन कर दिया, तो ऐसे में मंत्रिपरिषद नहीं फंसेगा। क्यों? क्योंकि उसकी जांच कर नहीं सकता कोई भी न्यायालय। वहीं दूसरी तरफ अनुच्छेद 75 कई सारी चीजों के बारे में बताता है मंत्रिपरिषद की। पहली तो उनकी नियुक्ति। नियुक्ति की अगर बात करो तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति में भी राष्ट्रपति का ही हाथ होता है, लेकिन प्रधानमंत्री की सलाह पर। वहां पे उसे प्रधानमंत्री की सलाह लेनी पड़ेगी कि किसको मंत्री बनाना है और किसको नहीं बनाना है। तो यहाँ पे साफ-साफ नजर आ रहा है कि राष्ट्रपति की पावर मंत्रिपरिषद को लेके कुछ है ही नहीं, सारी पावर तो प्रधानमंत्री की है। प्रधानमंत्री तय करेंगे कि कौन सा मंत्री रहेगा, कौन सा नहीं रहेगा, कौन सा बड़ा मंत्री बनेगा, कौन सा छोटा मंत्री बनेगा। ठीक है, तो नियुक्ति एक तरीके से इनडायरेक्टली कौन कर रहा है? प्रधानमंत्री, लेकिन डायरेक्टली कौन कर रहा है? राष्ट्रपति। बात करें शपथ या प्रतिज्ञान की, यह भी इसी अनुच्छेद के तहत आता है। वेल, इसकी जो शपथ है, मंत्रिपरिषद की शपथ, ये सारी राष्ट्रपति के सामने होती है, यानी कि हर एक मंत्री जो है वो राष्ट्रपति के सामने शपथ लेता है। आपने देखा होगा शपथ समारोह में जो राष्ट्रपति होता है वो कहता है मैं, उसके आगे की शपथ कौन लेता है? मंत्री लेते हैं। इसके बाद आता है त्याग पत्र, यानी कि मंत्री परिषद के मंत्री अपना त्याग पत्र कैसे देंगे? तो वो भी राष्ट्रपति को देंगे। देखिए मेनली इसके अंदर जो काम है सारे वो राष्ट्रपति ही करता है, तो ऐसे में सब कुछ राष्ट्रपति से जुड़ा हुआ होता है डायरेक्टली, लेकिन इनडायरेक्टली किससे जुड़ा हुआ है? प्रधानमंत्री से जुड़ा हुआ है। इसके बाद आता है मंत्री परिषद की योग्यता, यानी कि एक मंत्री के लिए होने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए। तो देखो पहली योग्यता तो यही चाहिए कि अगर किसी को मंत्री बनना है तो वो लोकसभा या राज्यसभा में से किसी एक का मेंबर होना चाहिए, सदस्य होना चाहिए, तभी वो मंत्री बन सकता है। दूसरी चीज इसमें यह होती है कि कई बार ऐसा होता है कि मान लो कि कोई मंत्री है जो पहले मंत्री था वो अब हार गया है, अब वो सदस्य नहीं रहा लोकसभा या राज्यसभा का, लेकिन केंद्र की तरफ से देखा जाए तो वो एक इंपॉर्टेंट मंत्री है, तो ऐसे में केंद्र उसकी नियुक्ति करता है, लेकिन छः महीने के अंदर अंदर उसे दोबारा लोकसभा या राज्यसभा का मेंबर या सदस्य बनना होता है, अन्यथा छः महीने के बाद उसका मंत्री पद समाप्त हो जाता है, वो मंत्री नहीं रहता। तो ये है मंत्री परिषद के अंदर मंत्री बनने की योग्यता। इसके बाद वेतन की बात होती है तो देखो वेतन जो होते हैं, वेतन और भत्ते, वो संसद द्वारा निर्धारित किए जाते हैं किसी भी मंत्री परिषद के मंत्री के, मतलब ये आपस में ही अपना वेतन खुद ही तय कर लेते हैं। इसके अलावा कुछ एक सुविधाएं भी मिलती है, जैसे कि मुफ्त आवास मिलता है, यात्रा भत्ता मिलता है, स्वास्थ्य सुविधा वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें उन्हें दी जाती हैं। इसके बाद एक बड़ा महत्वपूर्ण पॉइंट आता है, वो है उत्तरदायित्व, यानी कि मंत्री परिषद का उत्तरदायित्व। इसमें क्या है, देखो मंत्रियों के दो तरीके के उत्तरदायित्व होते हैं, एक है सामूहिक उत्तरदायित्व, एक है व्यक्तिगत उत्तरदायित्व। बात करोगे सामूहिक उत्तरदायित्व की तो देखो पूरा जो मंत्री परिषद होता है वो लोकसभा के लिए उत्तरदायित्व होता है। मतलब मंत्री परिषद अगर लोकसभा में बैठा है, उसके सारे मंत्री बैठे हुए हैं, तो हर एक मंत्री की बराबर जिम्मेदारी होती है, बराबर उत्तरदायित्व होता है लोकसभा के लिए। अब लोकसभा के लिए ही क्यों? क्योंकि हमें पता है कि लोकसभा में बैठे हुए जितने भी लोग हैं वो सब जनता द्वारा निर्वाचित हैं, तो जनता के लिए उत्तरदायित्व निभाना होता है सामूहिक रूप से। उदाहरण के लिए मैं आपको एक चीज बताऊं कि अगर पूरे मंत्री परिषद में किसी एक मंत्री के खिलाफ भी नो कॉन्फिडेंस यानी कि अविश्वास प्रस्ताव आता है और वो पारित हो जाता है, यानी कि वो पास हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में पूरे मंत्री परिषद को इस्तीफा देना पड़ता है, त्यागपत्र देना पड़ता है। तो ये चीज सामूहिक उत्तरदायित्व के दायरे में आती है। इसके बाद आता है व्यक्तिगत उत्तरदायित्व। ये जो होता है, ये हर एक मंत्री जो होता है मंत्री परिषद का, वो राष्ट्रपति के प्रति निभाता है। कहने का मतलब ये है कि आपको पता है जितने भी मंत्री होते हैं वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर रहते हैं। मतलब अगर मंत्री परिषद के किसी मंत्री के कार्य से असंतुष्टि हो, उनके कार्य ठीक से नहीं जा रहे हो, तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति उन्हें हटाते हैं। हालांकि राष्ट्रपति ये सीधे नहीं कर सकते, उन्हें सलाह लेनी पड़ती है प्रधानमंत्री की। उस स्थिति में अगर मान लो मतभेद हो जाए तो ऐसे में प्रधानमंत्री ही भारी पड़ता है, मतलब प्रधानमंत्री की सलाह के अनुसार ही कार्य करना पड़ता है। तो ये है व्यक्तिगत उत्तरदायित्व। दो, दो तरीके के उत्तरदायित्व हैं, इनसे प्रश्न बनते हैं, इनको स्पेशली याद कर लेना। एक है आपका सामूहिक उत्तरदायित्व जो पूरा मंत्री परिषद निभाता है, और दूसरा है व्यक्तिगत उत्तरदायित्व। इसके बाद बात कर लेते हैं इस टॉपिक की जान के बारे में, यानी कि मंत्री परिषद की संरचना के बारे में। देखो, मंत्री परिषद की संरचना का मतलब है कि कितने तरीके के मंत्री होते हैं। तो तीन तरीके के मंत्री होते हैं, एक कैबिनेट मंत्री, एक राज्य मंत्री और एक उप मंत्री। कैबिनेट मंत्रियों को महत्वपूर्ण मंत्री कहा जाता है क्योंकि उन्हें महत्वपूर्ण विभाग या मंत्रालय दिए जाते हैं, जैसे कि गृह, रक्षा, वित्त, विदेश इत्यादि। ये जितने भी मंत्रालय हैं ये एक देश के लिए बड़े महत्वपूर्ण हैं, तो वो महत्वपूर्ण मंत्रियों को दिए जाते हैं। इन सभी को कैबिनेट मिनिस्टर या कैबिनेट मंत्री कहा जाता है, जो कि इसकी बैठकों में भाग लेते हैं और नीति निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यानी कि जितनी भी नीति बनती है हमारे देश के लिए, जो इंपॉर्टेंट है गरीबों के लिए, वो ये कैबिनेट मिनिस्टर बैठ के करते हैं अपनी बैठकों में। इसीलिए इनके उत्तरदायित्व की जो परिधि होती है, मतलब इनका जो उत्तरदायित्व होता है वो पूरी केंद्र सरकार के लिए होता है, मतलब इनका दायरा बहुत बड़ा है। बात करोगे राज्य मंत्री की तो ये दो हिस्सों में बांटे जाते हैं। कुछ एक राज्य मंत्री ऐसे होते हैं जो कैबिनेट मिनिस्टर के सहयोगी होते हैं, यानी कि उनकी हेल्प के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, और कुछ एक ऐसे होते हैं जिन्हें स्वतंत्र प्रभार दिया जाता है। कहने का मतलब ये है कि कोई विशेष कार्य है जो कैबिनेट ने उन्हें सौंपा है किसी राज्य मंत्री को, तो वो विशेष कार्य करने के लिए स्वतंत्रता उन्हें दी जाती है, इसलिए उन्हें स्वतंत्र प्रभार वाला मंत्री भी कहते हैं। जितने भी राज्य मंत्री होते हैं वो कैबिनेट मंत्री की जिम्मेदारी, देखरेख और सलाह पर कार्य करते हैं। लेकिन जितने भी स्वतंत्र प्रभार वाले मंत्री मैंने आपको बताए, जिनको विशेष कार्य भी दिए जाते हैं, वो अपना कार्य पूरी शक्ति और स्वतंत्रता के साथ करते हैं। और स्वतंत्र प्रभार वाले मंत्री जो होते हैं, मतलब विशेष कार्य वाले, वो कभी-कभी कैबिनेट मिनिस्टर्स की जो बैठक होती है उसमें भी शामिल होते हैं। वैसे नॉर्मल मंत्री नहीं शामिल हो पाते हैं, सिर्फ कैबिनेट के मंत्री ही बैठते हैं, लेकिन ये स्वतंत्र प्रभार वाले विशेष कार्य वाले जो राज्य मंत्री हैं ये कभी-कभी आमंत्रित कर लिए जाते हैं। और इस क्रम में जो आखिरी मंत्री होते हैं वो हैं उपमंत्री। उपमंत्री जो होते हैं उन्हें कोई स्वतंत्र प्रभार नहीं दिया जाता है, उन्हें कोई मान लो कि राजनीतिक या फिर प्रशासनिक कार्य है या फिर संसदीय कार्य हैं वो दिए जाते हैं। तो ये तीनों मिलके पूरा मंत्री परिषद तैयार कर सकते हैं। आप देख सकते हो कि यहाँ पे बीच में पीएम है और उसके बाद पहले कैबिनेट का गोला है, उसके बाद राज्य मंत्री और उसके बाद उप मंत्री। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि किसका महत्व ज़्यादा है और किसका महत्व कम है। अब यहाँ पे आपके मन में आना चाहिए एक सवाल कि मंत्री परिषद के टोटल मंत्रियों की, सदस्यों की संख्या कितनी होती है। तो देखो, अगर आप बात करोगे इन तीनों की कि कितने कैबिनेट मिनिस्टर होंगे, कितने राज्य मंत्री होंगे, कितने उप मंत्री होंगे, तो ये सब कुछ सरकार अपने आप में तय करती है, ठीक है, जिसकी सरकार है, बहुमत सरकार है। लेकिन जब आप लोकसभा की बात करते हो तो यहाँ पे तीनों मंत्रियों को मिला के जो मंत्री परिषद बना है उसकी टोटल संख्या तय है। मतलब पहले ये तय नहीं थी, मूल संविधान में ये तय नहीं थी, लेकिन बाद में इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के तहत इस चीज़ को तय कर दिया गया। वहाँ पे ये कहा गया कि लोकसभा में प्रधानमंत्री सहित मंत्री परिषद की संख्या 15% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब इस वक्त अगर 545 सीटें हैं, 545 सदस्य हैं, तो प्रधानमंत्री समेत कुल 15% लोग ऐसे होंगे जो मेन मंत्री परिषद के अंदर होंगे, बाकी नहीं होंगे। मतलब ये संख्या जो है फिक्स कर दी गई 15%। कब की गई? 2003 में। कौन सा संविधान संशोधन? इक्यानवेवां। इसको याद रखना है, इससे सवाल बनता है। इसके बाद ये पूछा जाता है कि एक मंत्री परिषद के कार्य क्या होते हैं। अब कार्य तो मैं आपको शुरू से बता ही रहा हूं, लेकिन आप चार पांच कार्य बता सकते हो, जैसे कि राष्ट्रपति की शासन में सहायता करना, वित्तीय कार्य करना यानी कि पैसे से जुड़े हुए, बजट से जुड़े हुए कार्य करना, नीति निर्माण करना, इसके अलावा विकास और प्रगति के कार्य करना। मतलब जितने भी मंत्रालय हैं वो सारे विकास के कार्यों में ही तो लगे हुए हैं। तो ऐसे में पूरा मंत्री परिषद जो है ये यही काम करता है, कुल मिला के सरकार चलाना, देश चलाना। तो दोस्तों ये सारी जानकारी हो जाती है एक मंत्री परिषद के बारे में। अगर आपने पूरे नोट्स बना लिए हैं तो मुझे नहीं लगता कि इसमें से एक भी ऑब्जेक्टिव आपका छूटेगा। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है जिसे मैं अलग वीडियो में बनाने वाला था, लेकिन अगर मैं इसी में इंक्लूड कर दूं तो अच्छा रहेगा साथ के साथ, जिसको हम कहते हैं मंत्री परिषद बनाम मंत्रिमंडल। मंत्री परिषद क्या होता है और मंत्रिमंडल क्या होता है, क्या ये दोनों अलग-अलग होते हैं? बिल्कुल अलग-अलग होते हैं। कंपैरिजन करने के लिए हम एक चार्ट बना लेंगे। देखो, मंत्री परिषद में हमें पता है कि पीएम होता है, उसके बाद आपके कैबिनेट मिनिस्टर, राज्य मंत्री और उप मंत्री होते हैं। लेकिन जो मंत्रिमंडल होता है वो एक छोटा होता है। कहने का मतलब है कि उसमें सिर्फ पीएम होता है और कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं। मतलब जो इंपॉर्टेंट बैठक होती है, इंपॉर्टेंट फैसले लेने होते हैं, वो प्रधानमंत्री और कैबिनेट मिनिस्टर्स यानी कि कैबिनेट मंत्री बैठ के ले लेते हैं अपने आप में, ठीक है। तो वो मंत्रिमंडल की बैठक कहलाती है। इसमें दूसरा फर्क ये है कि एक मंत्री परिषद में 15% लोग हो सकते हैं, मतलब 70 से 80 लोग हो सकते हैं, लेकिन एक मंत्रिमंडल में 15 से 20 लोग ही होते हैं, 15 से 20 मंत्री ही होते हैं। मंत्री परिषद की जो शक्तियां होती हैं वो मंत्रिमंडल द्वारा दी जाती हैं। जरा सोच के देखिए कि पीएम और कैबिनेट मंत्री मिलके ही तो राज्य मंत्री और उप मंत्री को कार्य करने के लिए कहेंगे।
उन्हें शक्तियां वही तो देंगे। तो इसका मतलब मंत्रिपरिषद की सारी शक्ति मंत्रिमंडल से आती है, और मंत्रिमंडल में उल्टा लिख दीजिए कि मंत्रिमंडल जो है मंत्रिपरिषद को शक्ति प्रदान करता है। अगला ये है कि मंत्रिपरिषद का उल्लेख तो आपको अनुच्छेद चौहत्तर और पिचहत्तर में मिल जाता है, लेकिन मंत्रिमंडल का जो उल्लेख है वो संविधान में मूल रूप से नहीं था। मतलब जब संविधान बन रहा था या फिर लागू हुआ था तो उस टाइम पे मंत्रिमंडल का कोई जिक्र नहीं हुआ था। बाद में जब चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ, जब जनता पार्टी सरकार के अंदर, तब मंत्रिमंडल की स्थापना की गई थी, उसके बारे में बताया गया था। तो ये जो अंतर है मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। I hope अब आपको समझ में आ गया होगा। देखो दोस्तों, होता यह है कि आप और भी पॉइंट्स बना सकते हो, जैसे कि आपको पता है कि मंत्रिमंडल के अंदर बहुत से कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं और कैबिनेट मिनिस्टर के पास महत्वपूर्ण मंत्रालय होते हैं, जैसे कि गृह, विदेश। तो महत्वपूर्ण फैसले कहाँ होते हैं? सारे मंत्रिमंडल में होते हैं। और देश से रिलेटेड जितने भी कार्य होते हैं, जो कि थोड़े छोटे भी हो सकते हैं, वो सारे कार्य कौन सी बैठक में होंगे? वो मंत्रिपरिषद की बैठक में तय किए जाएंगे। इसके बाद एक और शब्द है जो बार-बार यूज किया जाता है, आंतरिक कैबिनेट, या जिसको किचन कैबिनेट भी कहा जाता है। मैं आपको बता दूं कि ऐसा कोई भी वर्ड आपको संविधान के अंदर नहीं मिलने वाला है। ये वर्ड जो है ये सिर्फ बनाया गया है अनौपचारिक रूप से। इसका सिंपल सा तरीका आप ये समझ सकते हो कि प्रधानमंत्री के कुछ महत्वपूर्ण मंत्री होते हैं जो कैबिनेट के मिनिस्टर ही होते हैं, हमें पता है। उनकी जो बैठक होती है वो अनौपचारिक रूप से, मान लो कि घर पे या फिर अपने किसी महत्वपूर्ण स्थान के ऊपर ये लोग कर लेते हैं और आपस में ही कोई बड़ा फैसला ले लेते हैं देश के बारे में, तो उसे कहा जाता है किचन कैबिनेट या फिर आंतरिक कैबिनेट। इस चीज़ के लिए एक बड़ा मशहूर शब्द है घेरे के अंदर घेरा। मतलब एक घेरा तो है प्रधानमंत्री का जिसे कैबिनेट मिनिस्टर कहते हैं, उसके अंदर भी एक घेरा है, मतलब उसके अंदर भी कुछ एक इंपॉर्टेंट मंत्री हैं। जैसे कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की एक आंतरिक कैबिनेट होती थी जिसमें सरदार पटेल, मौलाना आज़ाद, गोपाल स्वामी अयंगर और किदवई शामिल होते थे। तो ये कुछ एक इंपॉर्टेंट मंत्री थे जिनके साथ बैठ के पंडित नेहरू ने कई तरीके के फैसले लिए होंगे, तो इसे आंतरिक कैबिनेट आप कह सकते हो। तो दोस्तों ये है मंत्रिपरिषद के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें, I hope आपको समझ में आई होंगी। अब यहाँ पे एक बात और मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि राज्य में भी एक मंत्रिपरिषद होता है, जैसे केंद्र का मंत्रिपरिषद ये है, वैसे राज्य का भी होता है, जो कि इससे काफ़ी मिलता जुलता है। तो अगर आप इसे पढ़ लेते हो तो वो चीज़ भी आपको क्लियर हो जाती है। लेकिन अगर आप मुझसे कहेंगे कि इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाओ राज्य के मंत्रिपरिषद पे, तो मैं आपके लिए बना दूंगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भारतीय संसद प्रणाली यानी कि पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में, जो कि हमारे भारतीय संविधान ने अपनाया हुआ है। ये जो टॉपिक है संसद, इसमें से बहुत से महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं जो काफी सारे एग्जाम्स में रिपीट कर करके पूछे जाते हैं। तो उन सभी प्रश्नों या ऑब्जेक्टिव्स को हम देखने की कोशिश करेंगे, तो ज्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं। अब सबसे पहली बात तो यह है कि अगर हम बात कर रहे हैं संसद की, तो भारत के संविधान में जो संसदीय प्रणाली ली गई है वो ब्रिटेन से ली गई है और इसलिए इस प्रणाली को वेस्टमिनिस्टर मॉडल भी कहते हैं। ये मॉडल सर्वप्रथम इंग्लैंड में डेवलप हुआ था। इस मॉडल के हिसाब से इंग्लैंड में एक संसद यानी कि पार्लियामेंट होती थी और उसमें दो हाउस होते थे।
एक होता था हाउस ऑफ लॉर्ड्स जो कि बड़े लोगों की सभा होती थी, और एक होता था हाउस ऑफ कॉमन्स यानी कि जो कॉमन लोगों की सभा होती थी। इसी चीज को देखते हुए भारतीय पार्लियामेंट यानी कि भारतीय संसद में दो हाउसेस बने हुए हैं। एक है राज्यसभा जो कि अपर हाउस कहलाता है और एक है लोकसभा जो कि लोअर हाउस कहलाता है। और इसका एक और अंग होता है जिसको हम कहते हैं राष्ट्रपति। और इंग्लैंड में राष्ट्रपति की जगह ताज होता है, जैसे कि क्वीन ने ताज पहना हुआ है तो वो उस जगह पे काम करेगी, ठीक है। तो यहाँ पहला सवाल तो यही बनता है कि संसद के अंग कौन-कौन से होते हैं। लोकसभा यानी कि लोअर हाउस जिसको निम्न सदन भी कहते हैं, राज्यसभा यानी कि उच्च सदन बोले तो अपर हाउस, और तीसरा होता है राष्ट्रपति जो दोनों सदनों की जो सत्र होता है उसको बुलाता है, यानी कि सत्र को बुलाने वाला राष्ट्रपति होता है। अब दूसरा सवाल ये बनता है कि भारतीय संविधान में संसद को कहां जगह दी गई है। मतलब यह है कि भारतीय संसद का उल्लेख संविधान के कौन से भाग एवं अनुच्छेद में किया गया है। तो देखो इसका जवाब है भारतीय संविधान के पांचवें भाग में अनुच्छेद उन्यासी से 122 तक के जितने भी अनुच्छेद हैं उसमें संसद के गठन, संरचना, अवधि, अधिकारी, प्रक्रिया, विशेषाधिकार एवं शक्ति व कार्यों के बारे में बताया गया है। मतलब संसद के बारे में सब कुछ इन सभी अनुच्छेदों के अंदर बताया गया है। लेकिन यहाँ पे आपको एक इंपॉर्टेंट सीक्वेंस याद रखना है। देखो यहाँ पे अनुच्छेद उन्यासी जो है, 79 जो है, उसमें संसद के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद 80 में राज्यसभा के बारे में बताया गया है और अनुच्छेद 81 में लोकसभा के बारे में बताया गया है। तो ये एक क्रम बन जाता है, उन्यासी संसद, उसके बाद राज्यसभा यानी कि अपर हाउस, फिर लोअर हाउस। इसको आप ऐसे याद रख सकते हो कि घटते हुए क्रम के अंदर है, जैसे कि संसद है, उसके बाद अपर हाउस है, फिर लोअर हाउस है, और यहाँ पे बढ़ते हुए क्रम में है उन्यासी, अस्सी, इक्यासी। तो ये एक इंपॉर्टेंट सीक्वेंस है, ये जरूर पूछ लिया जाता है, तो इसको अलग से याद कर लो। तो ये दोनों सदन मिलके ही संसद बनाते हैं और राष्ट्रपति इनका अभिन्न अंग होता है। याद रखिए, राष्ट्रपति राज्यसभा या लोकसभा दोनों में से किसी का भी मेंबर नहीं होता है, लेकिन वो इसका अंग होता है। क्यों? क्योंकि अगर कोई बिल पारित होना है राज्यसभा और लोकसभा से, वो बिना राष्ट्रपति के साइन के पास नहीं होगा, उसमें राष्ट्रपति की अनुमति लगती ही है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग है। तो अब एक एक करके हम लोग बात शुरू करते हैं लोकसभा और राज्यसभा के बारे में। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं लोकसभा के बारे में। तो देखो, लोकसभा में सबसे पहले समझ लो कि इसके कुछ नाम हैं। लोकसभा को पहला चैम्बर, चर्चित सभा या फिर निचला सदन कह करके पुकारा जाता है, और इंग्लिश में इसका नाम होता है हाउस ऑफ द पीपल. तो इनमें से किसी भी एक नाम से आपसे लोकसभा के बारे में पूछा जा सकता है। अच्छा, ये नाम रखे कब गए? ये नाम रखे गए उन्नीस सौ चौवन में। इससे पहले एक अलग व्यवस्था चलती थी। उन्नीस के बाद हाउस ऑफ the people यानी कि लोकसभा और राज्यसभा की व्यवस्था हो गई। इसमें दूसरा पॉइंट है कि लोकसभा संपूर्ण रूप से भारत के लोगों का प्रतिनिधित्व करती है। वो क्यों? क्योंकि हमें पता है कि लोकसभा में जितने भी सदस्य बैठते हैं, जितने भी लोग बैठते हैं, वो सब निर्वाचित होकर के आते हैं, यानी कि चुन करके आते हैं। सब चुनाव की प्रक्रिया के द्वारा आते हैं और उन्हें जनता चुनती है, तो वो जनता के प्रतिनिधि कहलाते हैं। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, इसको याद रखना है। इससे जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं कि कितना कार्यकाल होता है। इसके बाद अगला पॉइंट है कि लोकसभा के सदस्यों का निर्वाचन या चुनाव प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा किया जाता है। वो मैं आपको अभी बता चुका हूं कि किस तरीके से संपूर्ण रूप से लोकसभा प्रतिनिधित्व करती है भारत का। अच्छा, लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है उसकी नियुक्ति की जाती है। इसकी नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा के सदस्य स्वयं कर लेते हैं, यानी कि वो आपस में चुन के एक व्यक्ति को अध्यक्ष बना लेते हैं। और ये जो अध्यक्ष होता है इसके पास काफ़ी सारी शक्तियां होती हैं, जैसे कि संयुक्त अधिवेशन जो होता है, जैसे कि राज्यसभा और लोकसभा दोनों का जो संयुक्त अधिवेशन होता है, साथ में बैठक होती है, उसकी अध्यक्षता भी लोकसभा का अध्यक्ष ही करता है। और अगर किसी को लोकसभा का सदस्य या अध्यक्ष बनना हो तो उसकी योग्यता क्या-क्या होनी चाहिए? पहली तो ये कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और दूसरा ये कि उसकी न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। देखिए, इसको बहुत अच्छी तरह याद कर लेना, क्योंकि प्रश्न के मामले में लोकसभा और राज्यसभा दोनों में कंफ्यूजन होता है। अभी आगे राज्यसभा बताऊंगा तो कैसे होता है अभी बताऊंगा, ठीक है। तो ये 25 वर्ष वाला जो पॉइंट है आपको ठीक तरीके से याद करना है। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है पहले योग्यता के लिए। इसके बाद पूछा जाता है कि लोकसभा में कुल सदस्य कितने होते हैं और कौन से सदस्य क्या कार्य करते हैं। अब देखो, लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की जो संख्या है वो पाँच सौ बावन है। आपको पता है कि पाँच सौ बावन जो सदस्य हैं वो 2026 तक के लिए हैं। क्यों? क्योंकि तभी तक के लिए फिक्स की गई है सदस्यों की संख्या। उसके बाद अगर चेंज होनी होगी तो हो जाएगी, लेकिन 2026 तक तो यही रहेगी। और उसमें भी अगर देखा जाए वर्तमान में कितने सदस्य हैं लोकसभा में, 545 सदस्य हैं। तो ये दो तरीके से हो गए। अगर बात करोगे वर्तमान की, तो वर्तमान में दो सदस्य एंग्लो इंडियन हैं और 543 सदस्य निर्वाचित सदस्य हैं। मतलब दो जो हैं वो अलग से एंग्लो इंडियन रखे जाते हैं और 543 हैं जो वो चुन के आते हैं। आपने देखा होगा कि लोकसभा का चुनाव होता है तो हर न्यूज़ चैनल पे आपको 543 सीटें नजर आती हैं, तो वो लोकसभा की सीटें होती हैं। अच्छा, इन 543 में से भी 13 जो सीटें होती हैं वो केंद्र शासित प्रदेशों के कुछ एक इंपॉर्टेंट लोगों के लिए होती है, मतलब वहाँ से जो प्रतिनिधि आएगा उनके लिए है। और जो बचे हुए 530 हैं वो राज्यों से हैं, मतलब जो नॉर्मल राज्य हैं, जो 28 राज्य हैं उसमें से जो चुन चुन के आएंगे एमपीज वो 530 हैं। तो ये वर्तमान स्थिति है जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको पहले याद रखना है। इसके बाद बात करोगे अधिकतम की, तो अधिकतम में भी दो एंग्लो इंडियन होंगे और 550 निर्वाचित होंगे। और उन 550 निर्वाचित में से भी 530 जो होंगे वो राज्यों से चुन के आएंगे और 20 जो होंगे वो केंद्रीय शासित प्रदेशों से चुन के आएंगे। तो ये जो आपको चार्ट दिख रहा है इसमें से वर्तमान वाले पार्ट को आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि इसी में से ज़्यादा प्रश्न बनते हैं, ठीक है।
इसके बाद बात करते हैं मंत्रिपरिषद की। देखो, लोकसभा जो बनती है ना, उसमें मंत्रिपरिषद ही होता है, मतलब जितने भी सदस्य होते हैं सारे मंत्रिपरिषद के ही होते हैं। जैसे कि लोकसभा में तीन तरीके के मंत्री होते हैं, एक कैबिनेट मंत्री जो कि हम जानते हैं क्या होते हैं, एक राज्य मंत्री और एक ऐसे मंत्री भी होते हैं जिनके पास कोई विभाग नहीं होता। तो इन तीनों से मिलकर मंत्रिपरिषद बनता है, जिनका हेड कौन होता है? प्रधानमंत्री। तो ये जो आपको पूरा डब्बा दिख रहा है यही है देश की सरकार, मतलब सत्ताधारी सरकार जो चला रही है देश को हर मंत्रालय के माध्यम से। तो आप ये कह सकते हो कि सत्ताधारी दल जो है, जिसके पास बहुमत है लोकसभा के अंदर, वही है इंपॉर्टेंट मंत्रिपरिषद या फिर वही है पूरी लोकसभा। तो अब ये सवाल उठता है कि यहाँ पे विपक्ष का क्या रोल है। देखो, विपक्ष जो है लोकसभा में एक इंपॉर्टेंट चीज कर सकता है, वो है अविश्वास प्रस्ताव, जिसको नो कॉन्फिडेंस भी कहा जाता है। अब देखो, इसका नाम आपने बहुत बार सुना होगा। देखो, विपक्ष क्या है कि ये अविश्वास प्रस्ताव बेसिकली प्रधानमंत्री के लिए करता है। देखो, एक चीज़ मैं आपको बताऊं, मैं आपको प्रधानमंत्री वाली वीडियो में बता चुका हूं कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है, निर्वाचन नहीं होता है। निर्वाचन का मतलब वो चुन के नहीं आता। जो भी सत्ताधारी दल बहुमत हासिल करता है, मतलब जिसके जितने ज़्यादा एमपीज जीतते हैं, उनका एक पॉपुलर नेता होता है जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है एज ए प्रधानमंत्री। अब उस प्रधानमंत्री के पास सभी का विश्वास प्रस्ताव होना चाहिए, मतलब विश्वास मत होना चाहिए बहुमत का, तभी जाकर के वो प्रधानमंत्री बन सकता है, अन्यथा राष्ट्रपति उसे हटा देता है। तो विपक्ष क्या करता है कि सरकार को गिराने के लिए अविश्वास प्रस्ताव रखता है जिससे सरकार बदल सके। तो विपक्ष के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है। अच्छा, ये जो अविश्वास प्रस्ताव है ये एक सत्र में सिर्फ एक बार ही रखा जा सकता है। आपको पता है कि संसद के सत्र होते हैं, तो ऐसा नहीं है कि आप एक ही सत्र में बार-बार जो है अविश्वास प्रस्ताव रख रहे हो और काम इसकी वजह से रुक रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सिर्फ सत्र में एक ही बार रखा जा सकता है, एक सत्र में एक बार। अच्छा, अगर अविश्वास प्रस्ताव रखना है तो उसके लिए कुछ एक रिक्वायरमेंट्स हैं। वो क्या है कि एक लिखित नोटिस देना होगा जिसमें 50 लोकसभा के सदस्यों का सपोर्ट होना चाहिए, समर्थन होना चाहिए। अच्छा, इसकी एक खास बात यह है कि अविश्वास प्रस्ताव सिर्फ लोकसभा में ही रखा जा सकता है, राज्यसभा में नहीं रखा जा सकता है, क्योंकि हमें पता है कि लोकसभा के अंदर जो है प्रतिनिधि होते हैं, जनप्रतिनिधि, तो उनसे जो सरकार बनती है उन्हीं के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव रखा जा सकता है। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है, इसको याद रखना है। अच्छा, एक जीके का क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो अविश्वास प्रस्ताव की वजह से हटाए गए थे, तो इसका जवाब है मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई की सरकार ऐसे ही गिरी थी। अच्छा, लोकसभा से जुड़ा हुआ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि कोरम व्यवस्था या फिर गणपूर्ति। देखो, इसमें क्या होता है कि जितने भी टोटल सदस्य होते हैं लोकसभा के, उसमें से एक बटा दस यानी कि दस परसेंट सदस्य जब लोकसभा आएंगे तब उनकी जो बैठक है वो मान्य मानी जाएगी, नहीं तो वो अमान्य मानी जाएगी।
आपको याद होगा चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत मैंने आपको बताया था कि मोरारजी देसाई की सरकार इसे वापस लेके आई थी। इंदिरा गांधी सरकार ने कोरम व्यवस्था को हटा दिया था, ठीक है। तो अगर इसका मतलब 545 सदस्य हैं लोकसभा में, तो कम से कम 55 सदस्य आएंगे, तब उनकी जो बैठक है वो मान्य मानी जाएगी, अन्यथा वो अमान्य मानी जाएगी। अब आते हैं लोकसभा से जुड़े हुए कुछ एक जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं रिपीट कर करके, जिसमें से पहला ही प्रश्न है कि पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे। ये सवाल कम से कम 3 से 4 बार रिपीट हो चुका है, जिसका आंसर है जीवी मावलंकर। इसको आपको याद रखना है। एक ये सवाल आता है कि पहली लोकसभा महिला अध्यक्ष कौन थी, तो इसका जवाब है मीरा कुमारी। इसको भी आपको याद रखना है। और वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है, वो हैं ओम बिरला। और संसद के कौन-कौन से काल होते हैं, देखो संसद के 3 काल होते हैं। एक होता है मॉर्निंग से शुरू होकर 12 बजे तक चलता है, जिसको प्रश्नकाल कहा जाता है। एक 12 बजे से शुरू होता है और कुछ देर तक चलता है, जिसको हम लोग कहते हैं शून्य काल, ठीक है। और शून्य काल के बाद जो काल आता है उसको हम कहते हैं कार्यसूची। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ पूछी जाती है कि प्रश्नकाल कब से कब तक होता है, शून्य काल कब होता है और कार्यसूची कब होती है, ठीक है। तो जो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई, ये सारी चीज़ें लोकसभा से रिलेटेड थी। अब हम लोग बात करते हैं राज्यसभा के बारे में। देखो राज्यसभा के भी कुछ नाम हैं। इसे उच्च सदन, अपर हाउस या काउंसिल ऑफ स्टेट्स के नाम से भी जाना जाता है। इस अपर हाउस या राज्यसभा को हम परमानेंट हाउस या फिर स्थायी सदन भी कहते हैं। वो क्यों? क्योंकि इसके अंदर जितने भी सदस्य होते हैं उनमें से कुछ एक सदस्य हर साल दो साल में रिटायर हो जाते हैं, ठीक है। मतलब ये समझ लो एक बटा तीन, एक तिहाई ऐसे सदस्य होते हैं जो साल दो साल में रिटायर हो जाते हैं और उनकी जगह नए आ जाते हैं। तो ये जो सभा है राज्यसभा, ये कभी भंग नहीं होती है, इसीलिए इसे स्थायी सदन कहा जाता है। ये पूछा जाता है कि स्थायी सदन किसे कहते हैं और क्यों कहते हैं, तो इसका जवाब आप देख सकते हो। अच्छा, राज्यसभा के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? वेल, इनकी नियुक्ति विधानसभाओं द्वारा की जाती है। जो राज्य की विधानसभा होती है वहां से आते हैं ये, इनकी नियुक्ति वहां से होती है। राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं इनका कार्यकाल छः वर्ष का होता है। लोग पाँच वर्ष लिख देते हैं बिना जाने समझे, आपको लिखना है छः वर्ष, इसको याद रखिए। लोकसभा का पाँच वर्ष था, इसका छः वर्ष है, ठीक है। राज्यसभा का जो सभापति होता है वो उपराष्ट्रपति होता है, जिसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। वो क्यों? क्योंकि बाकी सदस्यों का छः वर्ष का इसलिए होता है क्योंकि वो सदस्य हैं, लेकिन उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। मैं उपराष्ट्रपति वाली वीडियो में आपको ये चीज़ बता चुका हूँ कि वोट करने की जब बारी आती है तो सभापति यानी कि उपराष्ट्रपति वोट नहीं कर सकता है। सिर्फ एक ही स्थिति में कर सकता है वोट वो, जब राज्यसभा में किसी बिल को लेके पचास परसेंट पचास परसेंट का मामला बैठ जाए और कोई निर्णायक वोट करना हो, तब उपराष्ट्रपति का वोट लिया जाता है, अन्यथा नहीं लिया जाता है। सभापति के अलावा राज्यसभा का उपसभापति भी होता है, उसे कौन चुनता है? उसे राज्यसभा के सदस्य चुनते हैं। जैसे लोकसभा के सदस्य आपस में लोकसभा अध्यक्ष चुनते हैं, वैसे ही यहाँ पर उपसभापति चुना जाता है। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं कि राज्यसभा का मेंबर होने के लिए आपके पास क्या योग्यताएं होनी चाहिए। पहला तो ये कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए, ये तो फिक्स है, ये तो आपको याद होनी ही चाहिए। और दूसरा ये कि उसकी न्यूनतम आयु 30 वर्ष होनी चाहिए। मैंने कहा था ना, वहाँ पे 25 वर्ष थी, यहाँ पे 30 वर्ष है। तो अगर कोई व्यक्ति लोकसभा से प्रधानमंत्री बन रहा है तो उसका न्यूनतम आयु कितना चाहिए? 25 वर्ष। और अगर कोई व्यक्ति राज्यसभा से प्रधानमंत्री बन रहा है तब उसका न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए? 30 वर्ष। ठीक है, तो ये एक कंफ्यूजन का सबब है, इसको आपको याद रखना है। इसके बाद बात करते हैं राज्यसभा के कुल सदस्यों के बारे में। देखिए, राज्यसभा के जो अधिकतम सदस्य हैं वो 250 हो सकते हैं, लेकिन वर्तमान में उनकी संख्या 245 है। तो हमें हमेशा वर्तमान पे फोकस करना है। वर्तमान में 245 में से 12 तो राष्ट्रपति द्वारा चुने जाते हैं, आपको पता है, जो कि विज्ञान या फिर कला या फिर किसी भी क्षेत्र से हो सकते हैं। उसके अलावा जो 233 होंगे वो निर्वाचन के माध्यम से आएंगे, जिसमें से 229 आएंगे राज्यों से और 4 आएंगे केंद्रीय शासित प्रदेशों से। ठीक है, तो ये वाला जो चार्ट है वर्तमान का आपको याद रखना है। रही बात अधिकतम की, तो अधिकतम में भी 12 जो है वो राष्ट्रपति द्वारा चुने जाएंगे और 238 जो है वो निर्वाचन से आएंगे। ठीक है, अब बात करते हैं दो तीन जीके के क्वेश्चंस की जो कि आपसे पूछे जाएंगे राज्यसभा के संदर्भ में। पहला तो ये है कि पहले सभापति यानी कि पहले राज्यसभा के अध्यक्ष कौन थे, तो आप कहोगे सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन। पहले उपसभापति कौन थे, तो आप कहेंगे एस वी कृष्णमूर्ति राव। ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं, देखना भूलना नहीं है ना। इसके बाद पूछा जाएगा कि वर्तमान सभापति कौन है। देखिए, इस वक्त अगर आप हैं, अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो आपसे पूछा जा सकता है, तो आप जवाब देंगे जगदीप धनखड़, जो कि पहले पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे, आज उपराष्ट्रपति हैं भारत के, इसीलिए इन्हें राज्यसभा का सभापति बनाया गया। तो दोस्तों, ये वो सारी चीज़ें थी जो आपको लोकसभा और राज्यसभा के बारे में जानना ज़रूरी है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपने नोट्स बना लिए होंगे। अब एक आखिरी टॉपिक और बचता है जिसको हम कहते हैं संसद की समितियाँ, जो कि इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इसमें से एक समिति है जिससे बार बार प्रश्न बन रहे हैं और मैं कहूँगा इसको तो आप याद कर ही लेना। देखो, संसद ने क्या है, कई तरीके की समितियां बनाई हैं। जैसे कि सबसे पहले है लोक लेखा समिति या फिर लोक सेवा समिति भी कहते हैं इसको। दूसरा है सामान्य प्रयोजन समिति, विशेषाधिकार समिति, आचरण समिति, पुस्तकालय समिति, याचिका समिति, सदस्यों की अनुपस्थिति संबंधी समिति। इस तरीके से कई तरीके की समितियां हैं जो संसद में काम करती हैं, जो अलग-अलग चीज़ें देखती हैं। लेकिन इनमें से जो ऊपर वाली है लोक सेवा समिति या फिर लोक लेखा समिति, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक एक लाइन में पॉइंट्स बताऊंगा जो आपको याद रखने हैं, इनसे क्विक क्वेश्चंस बन जाते हैं। जैसे कि पहला है कि इसकी स्थापना कब हुई, तो आप लिखेंगे 1921।
किस अधिनियम के तहत इसे बनाया गया, तो आप लिखेंगे 1919। इसके टोटल सदस्य कितने हैं, तो आप कहेंगे 22, जिसमें से 15 लोकसभा के हैं और 7 राज्यसभा के हैं। देख लीजिए नंबर में कंफ्यूज नहीं होना है, 15 लोकसभा 7 राज्यसभा। इसका अध्यक्ष कौन होता है, तो आप लिखेंगे विपक्ष का नेता। अभी आप वर्तमान समय की बात करोगे तो अधीर रंजन चौधरी जो हैं वो वर्तमान इसके अध्यक्ष हैं। इसका कार्य क्या होता है, क्यों बनाया जाता है इसे? वह नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी की रिपोर्ट की जांच करना। मतलब साधारण शब्दों में जो भी मंत्रालयों पे व्यय होता है, जो भी खर्चा होता है, उन सब की जांच करना, उसके लिए ये अध्यक्ष रखा जाता है। और विपक्ष का नेता इसलिए रखा जाता है ताकि पारदर्शिता बनी रहे, लोकतंत्र बना रहे, ठीक है। और इसको नियुक्त कौन करता है, मतलब जैसे अधीर रंजन चौधरी जो हैं, जिन्हें वर्तमान बनाया गया है, वर्तमान अध्यक्ष, इसको नियुक्त कौन करेगा? लोकसभा का अध्यक्ष करेगा। तो ये वो समिति है जिससे रिपीटिंग तौर पे, मतलब बार-बार क्वेश्चंस बनते हैं, तो आपको इसको स्पेशली याद रखना है। मैंने पॉइंट्स बता दिए हैं, इन पॉइंट्स से आपका कुछ भी नहीं छूटेगा। तो दोस्तों ये है भारतीय संसद प्रणाली। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भारत की न्यायपालिका के बारे में, यानी कि भारत की न्यायपालिका कैसे काम करती है और उसमें भी सर्वोच्च न्यायालय के बारे में, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के बारे में। न्यायपालिका भारत के संविधान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है जो कार्यपालिका और विधायिका के बाद आता है। दोस्तों मैंने आपको संविधान के अंगों के बारे में एक वीडियो में बताया था जो कि ये थी, और कार्यपालिका और विधायिका के अंगों के बारे में भी चर्चा की थी। अब न्यायपालिका को पढ़ते समय जो सबसे जरूरी टॉपिक होता है वो है सर्वोच्च न्यायालय या फिर उच्चतम न्यायालय। इससे बहुत से प्रश्न बनते हैं और मैं चाहता हूं कि आपका एक भी ऑब्जेक्टिव या प्रश्न छूटे नहीं। तो ज्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं। देखिए इसमें सबसे पहली महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत में एकीकृत न्याय व्यवस्था अपनाई गई है, अर्थात सबसे ऊपर सर्वोच्च न्यायालय, उसके अधीन राज्यों के उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट, और उसके नीचे जिला न्यायालय और अन्य अधीनस्थ न्यायालय जैसे कि पंचायतों की भी न्यायालय होते हैं, वो सारी चीज़ें आती हैं इसके अंदर। लेकिन ये एक ढांचा है जिसको हम एकीकृत कहते हैं। अब ये जो व्यवस्था है पूरी दुनिया में सबसे सफल न्याय व्यवस्थाओं में से एक है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर सारा सिस्टम जुड़ा हुआ है, केंद्र के लिए और राज्य के लिए एक ही न्यायपालिका काम करती है। इसके विपरीत अगर आप बात करोगे अमेरिका की, तो अमेरिका में संघीय न्याय व्यवस्था अलग है, यानी कि केंद्रीय न्याय व्यवस्था अलग है और राज्य के लिए न्याय व्यवस्था अलग है। तो अमेरिका की इस व्यवस्था को द्वैध न्यायपालिका या द्वैध न्याय व्यवस्था कहा जाता है और भारत की एकीकृत कहा जाता है। अब बात करें सर्वोच्च न्यायालय की, तो सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन 28 जनवरी 1950 को किया गया था। अब इस डेट को ध्यान में रखना है क्योंकि हमें पता है कि 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ था और ठीक उसके दो दिन के बाद सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन हुआ था। अच्छा, इसे लिया कहाँ से गया था? ये जो व्यवस्था थी वो भारत सरकार अधिनियम 1935।
से ली गई थी। हमें मालूम है कि हमारे संविधान में 250 के से भी ज़्यादा अनुच्छेद ऐसे हैं जो भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिए गए हैं। तो इस अधिनियम के तहत एक न्याय व्यवस्था होती थी, संघीय न्याय व्यवस्था। तो उस व्यवस्था के उत्तराधिकारी या फिर प्रतिरूप को ही सर्वोच्च न्यायालय कहा जाता है। तो अब यहाँ पे सवाल पूछा जाता है कि सर्वोच्च न्यायालय की ये जो व्यवस्था है इसको संविधान में कहाँ जगह दी गई है? तो आप लिखेंगे संविधान के पांचवें भाग में अनुच्छेद 124 से लेकर एक तक सर्वोच्च न्यायालय के गठन, स्वतंत्रता, न्याय क्षेत्र, शक्तियां, प्रक्रिया आदि का उल्लेख किया गया है। तो अब हम सर्वोच्च न्यायालय के गठन, न्यायाधीश, न्यायाधीशों की नियुक्ति, स्थान, स्वतंत्रता, शक्तियां एवं क्षेत्राधिकार को विस्तृत रूप से समझेंगे ताकि आपका एक भी ऑब्जेक्टिव ना छूटे। ठीक है, तो शुरू करते हैं गठन के साथ। देखिए, जब 1950 में सर्वोच्च न्यायालय का गठन हुआ था तो उस वक्त मूल रूप से उसमें आठ न्यायाधीश थे, जिसमें से एक मुख्य न्यायाधीश यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और सात अन्य न्यायाधीश थे। लेकिन संसद को ये शक्ति प्राप्त थी कि वो न्यायाधीशों की संख्या बढ़ा भी सकती है और घटा भी सकती है। इसीलिए उन्होंने 1956 में अन्य न्यायाधीशों की संख्या 10 कर दी, यानी कि कुल 11 हो गए। फिर 1960 में 13 कर दी, फिर 1977 में 17, 1986 में 25, फिर फरवरी 2009 में इसे बढ़ाकर 31 कर दिया गया। और अगर आप बात करोगे 2023 की यानी कि वर्तमान की, तो कुल न्यायाधीशों की संख्या 33 है, जिसमें सीजेआई यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया शामिल है। मैं आपको बता दूं कि ये जितने भी न्यायाधीश बढ़ाए गए हैं ये अनुच्छेद 124 का या फिर एक के तहत बढ़ाए गए हैं। अब इतने सारे न्यायाधीशों को इस तरीके से बढ़ाए जाने का मतलब यही रहा होगा कि देश में बहुत से वाद विवाद बढ़ते गए और उन्हें सॉल्व करने के लिए न्यायाधीशों की जरूरत पड़ती गई। इसीलिए अनुच्छेद के इस पार्ट को लाया गया कि जरूरत पड़ने पर ज्यादा से ज्यादा न्यायाधीशों को बढ़ाया जा सके। तो इसी से जुड़ा हुआ अगला सवाल आता है कि न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसे होती है। देखो, नियुक्ति का जो वर्णन है वो इसी अनुच्छेद के दूसरे पार्ट यानी कि 124(2 के तहत मिलता है कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। लेकिन राष्ट्रपति अपने मन से किसी को सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नहीं बना सकता है, उसके लिए राष्ट्रपति को अन्य न्यायाधीशों से सलाह लेनी पड़ती है। होता यह है कि इन न्यायाधीशों के बीच में एक कॉलेजियम सिस्टम बना हुआ होता है। इसमें क्या होता है कि एक तो सीजेआई होते हैं यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, और बाकी चार वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं सर्वोच्च न्यायालय के। इन पांच लोगों की जो टीम होती है यही अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की एक लिस्ट तैयार करती है। उस लिस्ट की सिफारिश राष्ट्रपति से करते हैं, जिसे राष्ट्रपति नियुक्त और स्थानांतरित करता है, यानी कि किसी जज को लाना है या भेजना है, इन्हीं पांच लोगों की टीम से तय होता है। और ये पांच लोग बदलते रहते हैं, जैसे कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आज कोई है तो कल कोई और होगा, बाकी वरिष्ठ न्यायाधीश आज कोई है तो कल कोई और होगा। तो इससे क्या है कि पारदर्शिता भी बनी रहती है। इस व्यवस्था का पूरा विवरण यानी कि ये जो कॉलेजियम है, कॉलेजियम सिस्टम, इसका पूरा विवरण आपको एक 24 अनुच्छेद में और 217 अनुच्छेद में मिलता है। अब देखो, जैसा कि मैंने बताया कि कॉलेजियम सिस्टम के अंदर पाँच लोग होते हैं इनकी टीम के अंदर। अगर दो लोगों ने भी अपना मत चेंज कर लिया, मतलब उनके पक्ष में नहीं है कि जिनको न्यायाधीश बनाना है उनके पक्ष में नहीं है, तो ऐसे में ये सिफारिश नहीं भेजी जाएगी राष्ट्रपति को। ये सिस्टम इसीलिए अच्छा माना जाता है कि इसमें सरकार अपना फ़ायदा नहीं उठा सकती है, मतलब सरकार की तरफ से कोई न्यायाधीश नहीं बैठाया जाएगा, बल्कि न्यायाधीशों की तरफ से ही न्यायाधीश बैठाया जाएगा, फिर चाहे वो भारत का मुख्य न्यायाधीश हो या फिर अन्य न्यायाधीश हो। अच्छा, इसके बाद योग्यता की बात आती है, यानी कि अगर कोई सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बनना चाहता है तो उसके पास क्या योग्यता होनी चाहिए। तो देखो, सबसे पहली योग्यता तो आपको पता होगी कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरे में तीन योग्यताएं हैं, उनमें से कोई एक योग्यता उसे पूरी करनी होगी। पहली तो ये कि उसे किसी न किसी उच्च न्यायालय यानी कि किसी न किसी हाई कोर्ट में कम से कम पाँच साल के लिए, पाँच वर्ष के लिए न्यायाधीश होना चाहिए। अगर ये नहीं पूरी कर पाता है तो दूसरा है कि उसे उच्च न्यायालय या फिर किसी अन्य उच्च न्यायालय, कोई एक हाई कोर्ट या कोई दूसरे हाई कोर्ट के अंदर मिलाकर दस वर्ष तक वकील का काम करना है। और तीसरा ये कि राष्ट्रपति के मत में उसे एक सम्मानित न्यायवादी होना चाहिए, यानी कि एक अच्छा कानून विशेषज्ञ होना चाहिए राष्ट्रपति की नज़रों में। तो अगर वो इन तीनों में से कोई भी एक शर्त पूरी करता है तो वो सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बन सकता है। अब इससे आपको एक चीज़ का अंदाज़ा तो लग जाएगा कि अगर पाँच वर्ष के लिए जज है या फिर दस वर्ष के लिए वकील है या फिर राष्ट्रपति की नज़र में बहुत बड़ा सम्मानित न्यायवादी है, कानून विशेषज्ञ है, तो वो व्यक्ति एक्सपीरियंस होल्डर तो ज़रूर होगा, मतलब वो अनुभवी तो ज़रूर होगा। तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बनने के लिए कोई न्यूनतम आयु नहीं दी गई है, क्योंकि एक्सपीरियंस के बगैर तो वो वैसे भी नहीं बन सकता। तो ऐसे में उसकी एज ए न्यायाधीश अधिकतम आयु क्या होगी, तो उसके लिए हमें पढ़ना पड़ेगा उसका कार्यकाल। देखो, संविधान में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल तय नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी ये कहा गया है कि वो अधिकतम पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर बना रह सकता है। पहली चीज़ तो ये है, यानी कि पैंसठ वर्ष के बाद वो रिटायर हो जाएगा। दूसरा ये है कि वो इसी बीच राष्ट्रपति को लिखित त्यागपत्र दे सकता है, यानी कि खुद ही अपनी पोस्ट छोड़ सकता है। और तीसरा ये कि संसद की सिफारिश पर उसे राष्ट्रपति द्वारा पद से हटाया जा सकता है। तो न्यूनतम आयु है नहीं और अधिकतम आयु के लिए पैंसठ वर्ष तक वो अपना कार्य कर सकता है, उसके बाद वो रिटायर हो जाएगा या फिर वो अपना त्यागपत्र दे देगा या राष्ट्रपति उसे हटा देगा संसद के कहने पर, मतलब संसद की सिफारिश पर। तो सवाल ये उठता है कि क्या किसी न्यायाधीश को, जो कि उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश है, उसको हटाना इतना आसान है? तो देखो, इसका वर्णन आपको मिलेगा अनुच्छेद 124 में चार और पाँच के अंदर। देखो, किसी न्यायाधीश को अगर हटाना है, जो कि सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश है, हो सकता है कि वो मुख्य न्यायाधीश है, उसको हटाने के लिए दो तरीके की चीज़ें हैं।
पहला तो उसके खिलाफ सिद्ध करना पड़ेगा कदाचार को। कदाचार क्या है यहाँ पर? भ्रष्टाचार, असंवैधानिकरण। और दूसरा यह है कि उसके खिलाफ दुर्व्यवहार या फिर असमर्थता साबित करनी पड़ेगी। असमर्थता के अंदर भी यह आता है कि वो डिसीजन नहीं ले पाता है, वो मान लो कि किसी के पक्ष में है, तो ऐसी स्थिति के अंदर उसे हटाया जा सकता है। लेकिन हटाने की उसकी एक प्रक्रिया होती है जो कि संसद द्वारा की जाती है। तो अब ये प्रक्रिया होती कैसे है? देखो, इसको हटाने के लिए संसद में एक प्रस्ताव पेश करना पड़ता है जिसको कहते हैं निष्कासन प्रस्ताव। इसको याद कर लीजिए, इसके नाम से प्रश्न बनते हैं, निष्कासन प्रस्ताव के नाम से। ये प्रस्ताव लोकसभा में भी आ सकता है और राज्यसभा में भी आ सकता है। लेकिन अगर ये लोकसभा में आया है तो इसके लिए कम से कम सौ सदस्यों का समर्थन चाहिए, हस्ताक्षर चाहिए। और अगर ये राज्यसभा में आया है तो उसके लिए कम से कम 50 सदस्यों का समर्थन चाहिए, हस्ताक्षर चाहिए। जब ये प्रस्ताव तैयार हो जाता है तो इसे सभापति, चाहे वो लोकसभा का हो चाहे वो राज्यसभा का हो, उसके सामने पेश करना होता है। फिर सभापति उसे स्वीकार भी कर सकता है और अस्वीकार भी कर सकता है। जब वो उसे स्वीकार कर ले, मान लो कि उसे स्वीकार कर लिया, तो स्वीकृति मिलने के बाद सभापति इसकी जांच के लिए एक टीम तैयार करेगा, एक टीम गठित करेगा, जिसे हम कमेटी कहते हैं। इस कमेटी में तीन लोग होंगे। कौन से तीन लोग? उच्चतम न्यायालय का कोई भी न्यायाधीश, चाहे वो वरिष्ठ हो चाहे कोई भी हो। मान लो कि सीजेआई के खिलाफ आया है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के खिलाफ आया है, तो उच्चतम न्यायालय का कोई न्यायाधीश होगा उसमें। फिर किसी भी हाई कोर्ट का कोई मुख्य न्यायाधीश, जैसे कि हमारे देश में बहुत से हाई कोर्ट हैं, उसका कोई भी एक मुख्य न्यायाधीश होगा। और तीसरा कोई प्रतिष्ठित न्यायवादी या फिर कानून विशेषज्ञ होना चाहिए। तो ये जो तीन सदस्यीय कमेटी है ये जांच करती है कि जो आरोप न्यायाधीश पर लगे हैं क्या वो सही हैं, और मान लो कि वो उस आरोप सही है, मतलब वो उसे दोषी पाते हैं, तो उस स्थिति में दोनों सदनों में इस प्रस्ताव को दो तिहाई बहुमत से पारित करवाया जाता है और उसके बाद इसे राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है और राष्ट्रपति इस पर हस्ताक्षर कर देते हैं और इस तरीके से न्यायाधीश को हटा दिया जाता है। याद रखिए ये भी महाभियोग की प्रक्रिया है, लेकिन संविधान में न्यायाधीशों के लिए महाभियोग शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। महाभियोग का शब्द का प्रयोग सिर्फ राष्ट्रपति के लिए किया गया है। मैं आपको एक अच्छी बात बता दूं कि आज तक भारत के सर्वोच्च न्यायालय में कोई भी ऐसे न्यायाधीश नहीं है जिन्हें इस तरीके से हटाया गया हो। हाँ, उन्नीस सौ इक्यानवे से तिरानवे के बीच में वी रामास्वामी एकमात्र न्यायाधीश थे जिनके खिलाफ यह आरोप लगा था, लेकिन इनके खिलाफ पारित नहीं हुआ ये बिल और राष्ट्रपति के पास गया नहीं और ये कभी हटाए नहीं गए। तो ये है किसी न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया। I hope आपको समझ में आई हो। अच्छा, इसमें एक सवाल और पूछा जाता है कि शपथ यानी या फिर प्रतिज्ञान, ये जो न्यायाधीश होते हैं ये शपथ किसके सामने लेते हैं? तो आपको पता होगा कि ये शपथ लेते हैं राष्ट्रपति के सामने या फिर राष्ट्रपति किसी व्यक्ति को नियुक्त कर दे, किसी स्पेशल व्यक्ति को, उसके सामने। अब बात करते हैं न्यायाधीशों के वेतन और भत्तों के बारे में। देखो, मैं आपको बताऊं कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो हैं इन्हें वर्तमान में दो लाख अस्सी हज़ार रुपये प्रति माह मिलते हैं और जो अन्य न्यायाधीश है सुप्रीम कोर्ट के, उच्चतम न्यायालय के, उन्हें दो लाख पचास हज़ार रुपये प्रतिमाह मिलते हैं। हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उन्हें दो लाख पचास हज़ार रुपये प्रतिमाह मिलते हैं और हाई कोर्ट के जो अन्य न्यायाधीश हैं उन्हें दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये प्रतिमाह मिलते हैं। ये हैं उनके वेतन। इसके अलावा उन्हें अवकाश, पेंशन और भी अलग तरीके की सुविधाएं दी जाती हैं। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर वित्तीय आपातकाल आ जाए, कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाए, तो उस स्थिति में इनके जो वेतन और भत्ते हैं वो घटा दिए जाते हैं और इन्हें कौन घटाता है? संसद घटाती है। अब बात करते हैं सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों से जुड़ी हुई कुछ एक इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में जिनसे सवाल बनते हैं, जैसे कि कार्यकारी न्यायाधीश। अब देखो, कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश का मतलब ये हो गया कि जैसे मुख्य न्यायाधीश है सीजेआई, वो अगर उसका पद जो है रिक्त है किसी वजह से, तो उस समय भारत का राष्ट्रपति किसी अन्य न्यायाधीश को चुनकर उसे मुख्य न्यायाधीश बना सकता है। अब वो किन स्थितियों में ऐसा कर सकता है? पहला तो ये कि अगर मुख्य न्यायाधीश का पद वैसे ही रिक्त हो किसी वजह से। दूसरा ये कि अस्थायी रूप से मुख्य न्यायाधीश अनुपस्थित हो, मान लो कि वो कुछ समय के लिए असमर्थ है, उनकी तबीयत खराब है वगैरह वगैरह। या फिर तीसरा ये कि मुख्य न्यायाधीश अपने दायित्वों के निर्वाचन में असमर्थ हो, तो ऐसी स्थिति में थोड़े समय के लिए दूसरा न्यायाधीश आ सकता है। इसी को हम कार्यकारी न्यायाधीश कहते हैं। अच्छा, इसी से जुड़ा हुआ एक और वर्ड आता है जिसको हम कहते हैं तदर्थ न्यायाधीश या फिर एड हॉक न्यायाधीश। अब ये क्या होता है? देखो, अभी मैंने आपको बताया कि वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश को मिलाकर तैंतीस न्यायाधीश हैं, ठीक है। अगर मान लो कि उनका कोरम या फिर गणपूर्ति अधूरी है, कुछ न्यायाधीश हैं नहीं, तो ऐसी स्थिति में अनुच्छेद 127 के तहत भारत का मुख्य न्यायाधीश जो सीजेआई है वो किसी अन्य उच्च न्यायालय, किसी भी हाई कोर्ट से किसी न्यायाधीश को अस्थायी काल के लिए उच्चतम न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश नियुक्त कर सकता है। साधारण भाषा में जब सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पूरे नहीं पड़ रहे हों तो ऐसे में सीजेआई जो होता है, जो चीफ जस्टिस होता है, मुख्य न्यायाधीश, वो किसी दूसरे हाई कोर्ट से कोई भी एक न्यायाधीश होगा उसको नियुक्त कर सकता है अस्थायी काल के लिए। तो ऐसे में उसे तदर्थ न्यायाधीश कहा जाएगा या फिर एड होक न्यायाधीश। तो उस स्थिति में उस तदर्थ न्यायाधीश को बाकी सारे काम छोड़ के सर्वोच्च न्यायालय के कामों पे अपना फोकस करना पड़ेगा, उन्हें सारे दायित्व निभाने पड़ेंगे और उन्हें जितनी भी शक्तियां जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को प्राप्त होती हैं वो सब उन्हें प्राप्त हो जाएंगी, सारे विशेषाधिकार उन्हें प्राप्त हो जाएंगे। और इसके अलावा एक शब्द और आता है सेवानिवृत्त न्यायाधीश, यानी कि रिटायर्ड जो जज होते हैं उनकी बात होती है। देखिए क्या होता है कि कभी-कभी जजेस कम पड़ते हैं या फिर यूं कह लो कि काम बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा कार्यभार आ जाता है। तो ऐसी स्थिति में जो न्यायाधीश रिटायर हो चुके हैं उनको संसद नियुक्त करती है बहुत ही अल्पकाल के लिए, ताकि काम को घटाया जा सके, काम को जल्दी पूरा किया जा सके। याद रखिए कि ये बहुत ही कम टाइम के लिए आते हैं, बहुत ही कम समय के लिए आते हैं, लेकिन ये कार्य को घटा के जाते हैं। अच्छा, इसमें एक और पॉइंट है जो बार-बार पूछा जाता है कि उच्चतम न्यायालय का स्थान। आप सभी को पता है कि संविधान ने उच्चतम न्यायालय को दिल्ली में घोषित किया हुआ है, लेकिन मुख्य न्यायाधीश को यह अधिकार है कि वो उच्चतम न्यायालय का स्थान कहीं और नियुक्त कर सकता है। लेकिन उसके लिए उसे राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेनी पड़ेगी। अब देखो, चूंकि कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है तो इसीलिए इसे दिल्ली में ही रखा गया है। दिल्ली चूंकि राजधानी भी है देश की, इसीलिए उसकी जो मूल जगह है उसे वहीं रखा गया है। अब देखो, मैंने इतना कुछ आपको न्यायाधीशों के बारे में बता दिया है, तो अब मैं आपको कुछ एक शक्तियों के बारे में बताऊंगा और कुछ एक क्षेत्राधिकारों के बारे में बताऊंगा जो कि सर्वोच्च न्यायालय के अधीन आते हैं। मतलब कुछ एक शक्तियां जिनका सर्वोच्च न्यायालय इस्तेमाल करता है। तो इसमें सबसे पहली जो शक्ति है वो है मूल क्षेत्राधिकार। ये जो शक्ति होती है वो सर्वोच्च न्यायालय को अनुच्छेद 131 के तहत मिली हुई है कि अगर कोई विवाद केंद्र व एक या एक से अधिक राज्यों के बीच में होता है, यानी कि केंद्र एक तरफ और एक या एक से अधिक राज्य एक तरफ, तो उनका जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट निकालता है, मतलब उसको सॉल्व सुप्रीम कोर्ट करता है। इसके अलावा अगर ऐसा हो जाए कि केंद्र और कोई राज्य, वो तो एक तरफ है और उसके दूसरी तरफ मान लो कि बहुत से राज्य हैं, दो या दो से ज़्यादा राज्य हैं, तो उनके बीच में कोई वाद चल रहा है तो उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ही उस मामले को सॉल्व करेगा। और तीसरा ये है कि एक या एक से अधिक राज्य के बीच में कोई मामला हो जाता है, कोई वाद विवाद हो जाता है, तो उसको सॉल्व करने का काम भी सुप्रीम कोर्ट ही करता है। तो आप ये कह सकती हो कि एक विशेष अधिकार है, मूल विशेष अधिकार है जो सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है। बाकी कोई भी न्यायालय, कोई भी हाई कोर्ट हो देश के अंदर, वो ऐसा नहीं कर सकता है। अगर उसका मामला नहीं है तो वो उसके अंदर दखलंदाजी नहीं करेगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट कर सकता है। इसके बाद दूसरी जो शक्ति आती है वो है न्यायादेश या फिर रीट की शक्ति। देखो, आपको याद होगा मैंने मौलिक अधिकारों में आपको बताया था कि जो उच्चतम न्यायालय है, सर्वोच्च न्यायालय है, वो पांच तरीके की रिट जारी कर सकता है किसी आम इंसान के मूल अधिकारों के लिए। कौन सी थी वो पांच? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार प्रत्याशय। इन सब के बारे में मैं आपको मौलिक अधिकारों में ठीक तरीके से बता चुका हूं। इसमें होता यह है कि हर एक व्यक्ति के मूल अधिकार की रक्षा करने के लिए ये रिट जो है ये न्यायालय देता है। अगर आपको इन सभी के बारे में एक एक करके जानना है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है मूल अधिकार का, तो आप जाकर के वो वीडियोस देख सकते हो। ठीक है, तो ये दूसरी शक्ति है। तीसरी जो शक्ति है वो है अपीलीय क्षेत्राधिकार। देखो, इसके नाम से ही पता चल रहा है कि कोई व्यक्ति अपील कर सकता है। मान लो कि किसी का केस जो है वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चल रहा है, वहां से उसे न्याय नहीं मिला तो वो हाई कोर्ट में अपील करेगा, हाई कोर्ट से नहीं मिला तो वो सुप्रीम कोर्ट में अपील करेगा, और मान लो कि सुप्रीम कोर्ट में भी नहीं मिला ना तो इससे आगे वो नहीं जा सकता, मतलब वो फाइनल फैसला है। तो अपील जो है वो आखिर में यहीं आकर के पहुंचती है। हालांकि मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि हर एक मामले के लिए आप सुप्रीम कोर्ट नहीं आ सकते, उसके लिए भी कुछ एक मामले ऐसे होते हैं जो स्पेशल होते हैं। जैसे कि कोई आपराधिक मामला आ जाए तो कोई अपराधी है तो वो सुप्रीम कोर्ट जा सकता है, कोई दीवानी मामला आ जाए तो उसके अंदर भी सुप्रीम कोर्ट जाया जा सकता है, या फिर कोई संवैधानिक मामला आ जाए तो उसके अंदर भी सुप्रीम कोर्ट जाया जा सकता है। और उसके अलावा कुछ एक विशेष अनुमति लेनी पड़ती है कुछ एक मामलों के अंदर, तो वहाँ पे भी सुप्रीम कोर्ट जाया जा सकता है। इसके बाद जो चौथी शक्ति है वो आती है सलाहकार क्षेत्राधिकार। दोस्तों, मैं आपको राष्ट्रपति वाली वीडियोज़ में वैसे बता चुका हूँ कि राष्ट्रपति अगर चाहे तो सुप्रीम कोर्ट्स के जो न्यायाधीश होते हैं उनसे किसी मामले पर सलाह ले सकता है। ये जो सलाह देने की शक्ति है ये सुप्रीम कोर्ट को अनुच्छेद 143 के तहत मिली हुई है। अच्छा, वो कौन से मामले हैं जिन पर वो राष्ट्रपति को सलाह दे सकते हैं? पहला तो ये है कि सार्वजनिक महत्व में किसी मामले पर कोई प्रश्न उठता है तो उस पर, और दूसरा ये कि कोई पुरानी संधि हुई है, कोई समझौता हुआ है, कोई सनद हुई है, कोई ऐसा कोई मामला, कोई विवाद हुआ है, तो उस पर भी राष्ट्रपति सलाह ले सकता है। अब इसमें एक चीज़ है कि ये जो चीज़ है ये सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति में भी है और राष्ट्रपति की शक्ति में भी है, लेकिन जो राष्ट्रपति है वो उस सलाह को मानने के लिए बाध्य नहीं है। मतलब राष्ट्रपति चाहे तो माने, नहीं तो नहीं माने। पांचवी जो शक्ति है वो है अभिलेखों का न्यायालय। देखो, सर्वोच्च न्यायालय को अभिलेखों का न्यायालय भी कहा जाता है, ये तो आपको पता ही होगी, अभी आपको याद आ जाएगी। आपने देखा होगा कि कई, अगर आपने कोई लॉ की फिल्म देखी हो तो उसमें क्या होता है कि कोई भी जज होता है या फिर कोई भी वकील होता है, वो सुप्रीम कोर्ट के किसी फैसले का हवाला देता है या फिर किसी कार्रवाई का हवाला देता है कि वहाँ पे ऐसा हुआ था तो यहाँ पे ऐसा होना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट में जितनी भी कार्रवाई या फैसले होते हैं ना, वो अन्य न्यायालयों के लिए एक तरीके का समझ लो कानून बन जाते हैं, एक साक्ष्य बन जाते हैं, एक रास्ता बन जाते हैं। तो उसी पर चलते हैं बाकी सारे न्यायालय कि सुप्रीम कोर्ट में ये हुआ था तो यहाँ पर भी ये चीज़ कर सकते हैं हम लोग। इसमें छठवीं जो शक्ति है सर्वोच्च न्यायालय की वो है न्यायिक समीक्षा की शक्ति। आपको यहाँ पे नाम में नजर आ रहा होगा कि कोई समीक्षा चल रही है किसी न्याय की। ऐसा बहुत बार होता है कि सुप्रीम कोर्ट कोई न्याय देता है और बाद में उसकी समीक्षा करके उस न्याय को बदल भी देता है। अब ऐसा सुप्रीम कोर्ट क्यों करता है? वो इसलिए करता है ताकि संविधान को बचाया जा सके। ऐसा बहुत बार होता है कि पहले जो न्याय दिया गया था वो अभी के लिए ठीक नहीं है, मतलब वो असंवैधानिकरण साबित हो रहा है, असंवैधानिक साबित हो रहा है अभी के लिए, तो इसको बदलना पड़ेगा। तो कुल मिला के संविधान को बचाने के लिए ये कार्य किया जाता है। तो इसीलिए कहते हैं कि उसे न्यायिक समीक्षा की शक्तियां प्राप्त है। इसके बाद इसकी आखिरी शक्ति आती है, यानी कि सातवीं शक्ति आती है, जिसको हम कहते हैं अन्य शक्तियां। इन अन्य शक्तियों में क्या चीज़ है? पहली तो ये कि वो राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति का निर्वाचन हो रहा हो तो उस स्थिति में कोई वाद विवाद खड़ा हो जाता है तो उसका निपटारा कौन करता है? सुप्रीम कोर्ट करता है। दूसरा ये कि वे संघ लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं या फिर सदस्य होते हैं उनके व्यवहार या फिर आचरण का जांच करता है, और मान लो कि किसी चीज़ में वो उसे दोषी पाता है तो वो राष्ट्रपति से ये सिफारिश कर सकता है कि आप इन्हें हटा दो। और एक शक्ति ये कि अगर हाई कोर्ट में कोई मामला पड़ा है जो कि बहुत ही लंबित है, यानी कि बहुत लंबा मामला चल रहा है किसी के ऊपर, तो ऐसे में वो हाई कोर्ट्स को बोल सकता है कि यह मामला मेरे पास भेजो, यह आपके अधिकार क्षेत्र से बाहर है और मैं इसको सॉल्व कर सकता हूं, यानी कि हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो ये अधिकार और शक्ति भी सुप्रीम कोर्ट को मिली हुई है। और अन्य शक्तियों में आखिरी शक्ति ये है कि इसकी जो विधियां, इसके जो कानून होंगे, भारत में सभी न्यायालयों के लिए बाध्य होंगे। मतलब सभी न्यायालयों को इसके कानून को मानना पड़ेगा और जो फैसला सुप्रीम कोर्ट देता है वो पूरे भारत में लागू होता है एक साथ। तो इस तरीके से बहुत सी शक्तियां जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट को यानी कि सर्वोच्च न्यायालय को दी हुई हैं। तो दोस्तों, मैंने तकरीबन इसके सारे पॉइंट आपके सामने कवर कर दिए हैं।
मुझे ऐसा नहीं लगता कि इसके बाहर कोई ऑब्जेक्टिव है जो इनसे बनेगा। अब आपका काम ये है कि हर एक चीज़ के नोट्स तैयार कर लेने हैं आपको, आठ से दस पेज के नोट्स बनेंगे और इनको रिपीट में बार बार देखना है, बार बार पढ़ना है। इसके अलावा इससे संबंधित सारे ऑब्जेक्टिव्स का मैं एक अलग से वीडियो आपके लिए ले आऊँगा। दोस्तों, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित रही हो। इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई क्वेरी आती है, कोई क्वेश्चन आता है, कोई कन्फ्यूज़न आता है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.